trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। मैंने ट्रेडिंग कब शुरू की? अपने जीवन को पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे ऐसा समय याद नहीं जब मुझे बाज़ारों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। एक किशोर के रूप में मैं कंपाउंड रिटर्न टेबल और समय के साथ बढ़ती पूंजी के जादू से रोमांचित था। इंटरनेट से पहले मुझे अखबार के स्टॉक कोड्स देखना याद है। व्यापार और बाज़ारों के लिए मेरा प्यार बढ़ता रहा। मैंने पिछले 20 वर्षों में निवेश और व्यापार किया है। एक सफल ट्रेडर बनने की मेरी इच्छा ने सैकड़ों व्यापारी पुस्तकों को पढ़ने और जो मैंने सीखा है उसे अमल में लाने के लिए प्रेरित किया है। क्योंकि सीखने की अवस्था इतनी कठिन थी कि मैंने नई व्यापारियों के लिए एक शॉर्टकट बनाने का फैसला किया। जब मैं शुरुआत कर रहा था तो मैं जिस तरह की जानकारी चाहता था उसका अध्ययन कर सकता था। मैंने सभी प्रमुख सिद्धांतों को संक्षेप में बताया है कि एक नए व्यापारी को आसानी से समझने योग्य प्रारूप में जानने की ज़रूरत है। मेरा लक्ष्य एक नए ट्रेडर को तेज़ी से गति प्रदान करना है और बहुत कम जोखिम के साथ सफलतापूर्वक ट्रेडिंग कराना है। मुझे आशा है कि आप मेरे साथ जुड़ेंगे, क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कम दबाव और न्यूनतम जोखिम के साथ अपनी पूंजी का निर्माण और विकास करना है। सबसे अधिक संभावना है कि यह आपके द्वारा किए जाने वाले सबसे पुरस्कृत कार्यों में से एक होगा। The power of habits. सही व्यापारिक व्यवहार नियमों के रूप में शुरू होते हैं और आदतों में विकसित होते हैं। एथलेटिक्स, व्यवसाय और मनोरंजन में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले वे हैं जो अपने द्वारा की जाने वाली प्रत्येक क्रिया पर ध्यान से विचार करते हैं। अभिजात वर्ग ने खुद को फुर्तीला होने के लिए प्रशिक्षित किया है, आदतन सही काम करना सही समय पर। उनके वर्षों के अध्ययन और अभ्यास ने उनके दिमाग और शरीर को दबाव या अनिश्चितता की परवाह किए बिना किसी हिचकिचाहट के प्रति क्रिया करना सिखाया है। पहली बार जीतने वाली तकनीक का अध्ययन करते समय प्रक्रिया यांत्रिक और विचारशील होते हैं। ए करें, फिर बी, और आप संभवतः सी पर पहुंचेंगे। कार्रवाई में गति यह जानने से आती है कि गहरे अवचेतन स्तर पर क्या करना है। एक बार जब आप जानते हैं कि सही कदम उठाना है तो अंतिम चरण समर्पित अभ्यास के एक नियम के लिए प्रतिबद्ध होना है। तभी आप अपने विरोधियों को मात दे पाएंगे। ट्रेडिंग में पहला कदम यह सीखना है कि लाभदायक होने के लिए आपको क्या करने की आवश्यकता है।
शिक्षा आपकी पहली प्राथमिक होनी चाहिए। ट्रेडिंग शब्दावली की अपनी समझ को विकसित करना आपकी सफलता के लिए महत्वपूर्ण है। ट्रेडिंग के तरीके, trading system, trading plan, risk reward ratio, ये नए लोगों के लिए रहस्यमय लग सकते हैं। ट्रेडिंग जानकारी के अच्छे स्रोत खोजें और जितना हो सके सीखें। चार्ट अध्ययन के माध्यम से निरंतर सीखना, मूल्य पैटर्न का परीक्षण करना, अनुभवी व्यापारियों के साथ बातचीत करना और महान व्यापारी सामग्री पढ़ने एक नई व्यापारी की विकसित करने की सबसे अच्छी आदत है। हमेशा कल की तुलना में आज बेहतर होने पर ध्यान केंद्रित करें। अपने विरोधियों पर लाभ प्राप्त करने का दूसरा तरीका अनुशासन के साथ व्यापार करना है। अधिकांश व्यापारी अपनी भविष्यवाणियों, विचारों और भावनाओं के आधार पर व्यापार कर रहे हैं। ये सबसे खराब ट्रेडिंग सिग्नल है। इसके बजाय व्यापारी नियम विकसित करें जो आपका मार्गदर्शन करेंगे। अपने विचारों को व्यापार संकेतों के साथ बदलें, अपने अहंकार को स्थिति के आकार के साथ बदलें और अपनी भावनाओं को एक व्यापार योजना के साथ बदलें। जब आपके पास नियमों का सही सेट होता है और लंबे समय तक उनका पालन करते हैं, तो वे धीरे धीरे आपके व्यापारी व्यक्तित्व और कौशल का हिस्सा बन जाएंगे और आपके अवचेतन स्तर पर उनका पालन करेंगे। आपको पता चल जाएगा कि आप ट्रेडिंग तक पहुंच गए हैं परिपक्वता, जब आप ट्रेडिंग नियमों को तोड़ना असहज हो जाता है। यह दर्शाता है कि वे आपके लिए दूसरे स्वभाव के हो गए हैं और वे आपके भावनात्मक रूप से प्रेरित आवेगों से अधिक शक्तिशाली है। शक्तिशाली व्यापारिक आदतों के विकास और अभ्यास ने मुझे शेयर बाजार में 20 से अधिक वर्षों से सफल बना दिया है और वे आपकी भी मदद कर सकते हैं। trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर वन, एक विजेता व्यापार प्रणाली को या तो बड़ी जीत प्रतीक्षक या बड़ी जीत और छोटे नुकसान के लिए डिज़ाइन किया जाना चाहिए। लाभदायक ट्रेडिंग के दो रास्ते हैं, जीतने वाले ट्रेडों की सटीकता और जीतने वाले ट्रेडों का आकार। समान आकार की जीत और हानि के साथ एक व्यापार प्रणाली के नुकसान की तुलना में अधिक जीत होनी चाहिए। यह सामान्य ज्ञान की तरह लग सकता है, लेकिन जब नुकसान को हाथ से निकलने दिया जाता है तो उच्च जीत दर प्रणाली जल्दी से लाभहीन हो सकती है। इनमें से कई सिस्टम खोने वाले ट्रेडों को चलाने के लिए बहुत अधिक जगह देते हैं और वे व्यापार के लिए वापस आने या लाभदायक बनने के लिए पर्याप्त समय तक अपनी उच्च जीत दर प्राप्त करते हैं। उच्च दर प्रणाली अब काम नहीं करती है जब बाजार का माहौल सीमा से ट्रेडिंग में बदल जाता है, क्योंकि ट्रेडों को खोने से हमेशा वापस उछाल नहीं आता है। इन प्रणालियों को एक प्रविष्टि की सटीकता और सफलता की संभावना पर बनाया जाना चाहिए, न कि धारणा करने और उम्मीद करने के बजाय कि खोने वाला व्यापार वापस आ जाएगा। उच्च जीत दर ट्रेडिंग सिस्टम में भी हारने वालों को कम करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक बड़ा नुकसान पहले अर्जित लाभों को वापस नहीं देता है। उच्च जीतने वाले प्रतिरक्षक सिस्टम को उन बाधाओं पर बनाया जाना चाहिए जो लाभदायक मूल्य लक्ष्य तक पहुंच गए हैं या स्टॉप लॉस तक पहुंचने से पहले लाभ के लिए पिछला स्टॉप मारा गया है। पुराने वाले वॉल स्ट्रीट में यह कहावत है कि आप लाभ लेकर टूट नहीं सकते, यह बात सच नहीं है। यदि आप केवल छोटा मुनाफा लेते हैं तो आपको तोड़ने के लिए केवल कुछ बड़े नुकसान ही होते हैं। इसके विपरीत, नुकसान की तुलना में कम जीत वाला सिस्टम है, लेकिन वे लंबी अवधि में लाभदायक होते हैं क्योंकि नुकसान को छोटा रखा जाता है और जीतने वाले ट्रेड हारने वाले ट्रेडों की तुलना से बड़े होते हैं। कम जीत प्रतिशत प्रणाली आमतौर पर दीर्घकालीन प्रवृत्ति अनुयायियों, ब्रेकआउट व्यापारियों और विकल्प खरीदारों द्वारा उपयोग की जाती है। उनके जीतने वाले ट्रेड जितने बड़े होंगे, उनका जीतने का प्रतिशत उतना ही कम होगा, फिर भी वे लाभदायक हो सकते हैं। जब आप गलत होते हैं तो कुंजी नकारात्मक जोखिम को सीमित कर रही है, लेकिन ऊपर की ओर लाभ की संभावना खुली छोड़ रही है। दूसरे शब्दों में, अपने हारने वालों को छोटा करें लेकिन अपने विजेताओं को चलने दें। स्टॉप लॉस किसी भी बड़ी नुकसान के खिलाफ आपकी बीमा है। आप जहां तक संभव हो ट्रेडों को जीतने की अनुमति दे सकते हैं, उन अप्रत्याशित बाहरी चालों को कैप्चर कर सकते हैं जो सामान्य मूल्य आंदोलन की घटना वक्र के बाहर है। कम जीत दर प्रणाली में लाभदायक होने के लिए आपको हर बार सही होने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस सही बड़ा और गलत छोटा होना चाहिए। यदि आप सही हैं तो आप यथासंभव लंबे समय तक सही ही रहते हैं। यदि आप गलत हैं तो आप एक छोटे से नुकसान के साथ बाहर निकलते हैं और अगले अवसर की प्रतीक्षा करते हैं। एक प्रवृत्ति की शुरुआत में विजेताओं को कम करना और एक हारे हुए व्यक्ति को एक प्रवृत्ति के गलत पक्ष पर चलने देना लाभहीनता के सबसे बड़े कारण है। आपकी जीत जितनी बड़ी होगी, आपको लाभदायक होने के लिए उतना ही कम चाहिए। आपकी प्रविष्टियों और निकासी जितनी सटीक होगी, आपको उतना ही कम नुकसान होगा। जब तक नुकसान कम रखा जाता है, तब तक आप कम जीत के साथ लाभदायक हो सकते हैं। परिस्थितियों की परवाह किए बिना बड़े नुकसान लाभहीन होने का सबसे तेज़ रास्ता है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर टू, आपका ट्रेडिंग सिस्टम मात्रात्मक तथ्यों पर बनाना जाना चाहिए, ना कि राय पर। कुछ नए व्यापारियों ने व्यापारिक राय और भविष्यवाणियों से व्यापारिक मूल्य कार्रवाई और संकेतों के लिए स्नातक किया है। नए व्यापारी भविष्यवाणियों के आधार पर ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन पेशेवर अपने ट्रेडों को तथ्य पर आधारित करते हैं। एक संकेत मूल्य कार्रवाई, एक तकनीक संकेत, एक प्रवृत्ति रेखा या एक मूल्य पैटर्न के आधार पर व्यापार करने का एकमात्र कारण है। अपने लाभ के लिए बाजार के मनोविज्ञान का उपयोग करते समय भी आपको इन तकनीक रणनीतियों पर विचार करना चाहिए। बाइंग अ डिप ये कोई संकेत नहीं है, लेकिन S and P 500 index में 50 एस एम ए में पुलबैक खरीदना या 200 एस एम ए के ऊपर की प्रवृत्ति के अंदर दैनिक चार्ट पर 30 आर एस आई तक पहुंचने वाली कीमतें मात्रात्मक तथ्यों पर आधारित होती है। सिग्नल्स को ऐतिहासिक चार्ट पर शोध किया जाना चाहिए या सिग्नल्स से व्यापारिक की प्रॉफिटेबिलिटी देखने के लिए बैकटेस्ट किया जाना चाहिए। ऐतिहासिक मूल्य पैटर्न खुद को दोहराते हैं और रुझानों और रिवर्सल को पकड़ने के लिए व्यापार योग्य संकेत बनाते हैं। अन्य प्रकार के संकेत अधिक विवेकाधीन होते हैं और शुद्ध मूल्य कार्रवाई और मूल्य सीमाओं, ट्रेंड लाइन और चार्ट पैटर्न के ब्रेकआउट खरीदने पर भरोसा करते हैं। रेंज, लाइन और पैटर्न के ट्रेडिंग ब्रेकआउट मात्रात्मक है, लेकिन वे व्यापारी के हाथों में बहुत अधिक विवेक छोड़ते हैं।
और बैकटेस्ट करना मुश्किल होता है। ट्रेडर्स को इस बात के अनुरूप रहना चाहिए कि वे ट्रेंड लाइन कैसे बनाते हैं, चार्ट पैटर्न की पहचान कैसे करते हैं और प्राइस एक्शन पढ़ते हैं। इसके लिए वे देखने शुरू नहीं करते जो वो देखना चाहते हैं। ब्रेकआउट ट्रेडिंग एक नई प्रवृत्ति की शुरुआत पर कब्जा करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि कीमत पिछली ट्रेडिंग रेंज को छोड़ देती है और प्रवृत्ति में संभावित बदलाव का संकेत देती है। एक व्यापार लेने का एक कारण भी एक कूबड़, एक विश्वास, एक भावना या एक भविष्यवाणी से व्यापार करने से बेहतर है। मैं व्यक्तिगत रूप से अधिक मात्राबद्ध व्यापार संकेतों पर उपयोग करना पसंद करता हूँ, जैसे मूल्य समर्थन और प्रतिरोध स्तर, चलती स्रोत पर एमएसीडी और आरएसआई। व्यापार में प्रवेश करने के लिए एक विशिष्ट कारण होना महत्वपूर्ण है जो आपके पक्ष में बाधाओं को रखेगा। यह आपको एक अच्छा जीतने का प्रतिशत, जोखिम या इनाम अनुपात और आपके समय सीमा में प्रवृत्ति के दाईं ओर रहने का एक शानदार मौका देता है। मात्रात्मक संकेतों के बिना व्यापार का मतलब है कि आप बेहतर ढंग से व्यापार कर रहे हैं। अपने विवेकाधीन व्यापार को मात्रात्मक संकेतों से बदलें जो आपके व्यापार में प्रवेश करने का एक विशिष्ट कारण बताते हैं। बाजार क्या करेगा, क्या करना चाहिए या क्या नहीं कर सकता, इसके बारे में विश्वास और भविष्यवाणी एक व्यापार प्रणाली नहीं है। एक प्रशिक्षण व्यापार प्रणाली है। मात्रात्मक प्रविष्टियाँ और प्रॉफिटेबिलिटी का मार्ग है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर थ्री, कम जोखिम, उच्च इनाम और उच्च संभावना वाले सेटअप की तलाश करें। ट्रेडिंग में प्रवेश करते समय आप कम संभावना चाहते हैं कि आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए। यदि आप एप्पल स्टॉक खरीदते हैं जब कीमत 200 SMA से एक परसेंट अधिक है और एप्पल 18 महीनों में 200 SMA से नीचे बंद नहीं हुआ है, तो एक अच्छा मौका है कि यदि आप ऐसे सेट करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होगा।
एप्पल 200 SMA के तहत बंद। यदि आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो आपको अपने खाते के लिए कम जोखिम होना चाहिए। एक लाख डॉलर ट्रेडिंग खाते में एप्पल के 100 शेयरों को 120 डॉलर प्रति शेयर पर खरीदना। आपकी प्रविष्टि से एक डॉलर बीस सेंट दूर दिन के स्टॉप लॉस के साथ एक कम जोखिम वाला सेटअप है। बेशक यह कम जोखिम है जब तक कि अगले दिन कमाई जारी नहीं की जा रही है, जबकि आप अभी भी एक सेटअप की स्थिति को धारण कर रहे हैं। यदि आपका मूल लक्ष्य 50 दिन के एसएमए पर वापस 6% मूल्य रैली है या 10% तेज़ी से ऊपर की ओर उच्च स्तर पर है, तो यह अनुपात को पुरस्कृत करने के लिए एक बड़ा जोखिम है। प्रत्येक प्रविष्टि में एक महीने स्टॉप लॉस स्तर होना चाहिए जिसमें ट्रिगर होने का कम जोखिम हो। आपकी पोजीशन साइज़ में कम जोखिम होना चाहिए ताकि एक बड़ा नुकसान की स्थिति में आप एक और दिन लड़ने के लिए जी सकें। व्यापार को जोखिम के लायक बनाने के लिए आपका इनाम आपकी पूंजी से दो या तीन गुना बड़ा होना चाहिए। यह आपको एक छोटी जीत दिला सकता है, लेकिन आपके पास वह क्षमता होनी चाहिए। व्यापार करें ताकि जब आप गलत हो तो आपका नुकसान छोटा हो। बड़े विजेता होने की संभावना वाले ट्रेडों की तलाश करें। जब ऑर्डर्स कम हो तो दर्ज करें कि इससे पहले कि आप बाहर निकलने के लिए पर्याप्त लाभदायक हो, आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। जीतने वाले ट्रेडों को अधिकतम करने के लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करें। जब आपके पास कोई कारण हो तो विजेता से बाहर निकलें और इसलिए नहीं कि खुले लाभ आपको परेशान करते हैं। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर फोर, प्रश्न का उत्तर, क्या चलन है? सवाल है, आपकी समय सीमा क्या है? बाय रिचर्ड विस्मैन। शेयर बाजार या किसी भी वित्तीय बाजार में लाभ का सबसे अच्छा तरीका है आपकी अपनी समय सीमा में एक प्रवृत्ति को पकड़ लेना। अन्य तरीके भी हैं, जैसे फ्यूचर एंड ऑप्शंस को बेचकर ऑप्शन प्रीमियम बेचना या हेजिंग प्रोडक्शन।
लेकिन अधिकांश बाजार सहभागी अपने स्वयं के व्यापार या निवेश की सीमा पर एक प्रवृत्ति को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। बाय एंड सेल निवेशक अपने कामकाजी जीवन के दौरान शेयर बाजार के दीर्घकालीन अपट्रेंड पर दांव लगा रहे हैं। दिन के व्यापारी बाजार खुलने के समय से लेकर बंद होने तक सभी एक दिन में रुझानों को पकड़ने की कोशिश करते हैं। स्विंग व्यापारी कम खरीदना चाहते हैं और फिर इसी को बेचते हैं क्योंकि यह कुछ दिनों में उच्च प्रवृत्तियों में होता है। यह उच्च कीमत कम बेचता है और कुछ दिनों में इसे कम कीमत पर कवर करता है। शेयर बाजार या किसी भी वित्तीय बाजार में लाभ का सबसे अच्छा तरीका है आपकी अपनी समय सीमा में एक प्रवृत्ति को पकड़ लेना। अन्य तरीके भी हैं, जैसे फ्यूचर एंड ऑप्शंस को बेचकर ऑप्शन प्रीमियम बेचना या हेजिंग प्रोडक्शन। लेकिन अधिकांश बाजार सहभागी अपने स्वयं के व्यापार या निवेश की सीमा पर एक प्रवृत्ति को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। बाय एंड सेल निवेशक अपने कामकाजी जीवन के दौरान शेयर बाजार के दीर्घकालीन अपट्रेंड पर दांव लगा रहे हैं। दिन के व्यापारी बाजार खुलने के समय से लेकर बंद होने तक सभी एक दिन में रुझानों को पकड़ने की कोशिश करते हैं। स्विंग व्यापारी कम खरीदना चाहते हैं और फिर इसी को बेचते हैं क्योंकि यह कुछ दिनों में उच्च प्रवृत्तियों में होता है। यह उच्च कीमत कम बेचता है और कुछ दिनों में इसे कम कीमत पर कवर करता है। मैंने पाया है कि समय सीमा जितनी लंबी होगी, प्रवृत्ति को पकड़ना उतना ही आसान होगा। दीर्घकालीन ट्रेंड अनुयायी शेयर को फ़िल्टर करते हैं और दैनिक साप्ताहिक चार्ट पर ट्रेंड को पकड़ते हैं और इंट्राडे शेयर से बचने का प्रयास करते हैं। विभिन्न प्रणालियाँ एक विशेष समय सीमा में प्रवृत्ति के वेग और अस्थिरता के आधार पर काम करेंगी। एक जोरदार ट्रेडिंग मार्केट में, जो लगातार एक सप्ताह के लिए प्रत्येक दिन उच्च ऊंचाइयाँ और उच्च चढ़ाव बनाता है, प्रवृत्ति अनुयायियों अच्छा करते हैं। बाजार जो हफ्ते के लिए दैनिक चार्ट पर प्रतिरोध और समर्थन की एक निश्चित सीमा के अंदर रहता है, स्विंग व्यापारियों के लिए लाभदायक साबित होगा।
दिन के व्यापारियों को इंट्राडे अस्थिरता पसंद है क्योंकि यह उन्हें लाभदायक होने का मौका देता है। किसी भी समय सीमा पर कोई भी व्यापार प्रणाली केवल नियमों का एक सेट है जो व्यापारी को एक प्रवृत्ति को पकड़ने की उच्च संभावना देता है। एक व्यापार प्रणाली का निर्माण और एक व्यापार योजना विकसित करते समय आपका लक्ष्य ट्रेंड को पकड़ के की खोज करना है जो आपको मनोविज्ञान और आर्थिक रूप से लाभदायक बनाता है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर फाइव, लंबी अवधि के ट्रेंड को स्थापित करने के लिए वीकली चार्ट से शुरू करें और फिर उस प्रवृत्ति की दिशा में व्यापार करने के लिए डेली और अवरली चार्ट के माध्यम से काम करें। यदि आप लंबी अवधि के ट्रेंड की दिशा में व्यापार कर रहे हैं तो संभावनाएँ बेहतर होंगी। स्टॉक, कमोडिटी, यहाँ तक कि एक संपूर्ण परिसंपत्ति वर्ग के संचय या वितरण द्वारा दीर्घकालीन चार्ट पर ट्रेंड बनाया जाता है। उस समय के दौरान एक संपत्ति जमा हो रही है, खरीदार खरीद रहे हैं और फिर उस संपत्ति को पकड़ रहे हैं। उस बाजार से नीचे की ओर बिकवाली के दबाव को हटा रहे हैं। चार्ट पर ऊंचे ऊंचे और ऊंचे चढ़ाव इसलिए दिखाई देंगे। इससे खरीदने के लिए उच्च कीमत लगाते हैं क्योंकि परिसंपत्ति के मौजूदा धारक बिक्री नहीं कर रहे हैं और फिर मौजूदा मांग के लिए अपूर्ता को कम करते हुए बाजार से इन्वेंट्री को हटा दिया है। म्यूचुअल फंड समय के साथ एक स्टॉक जमा करते हैं क्योंकि वे इसे प्रमुख होल्डिंग के रूप में स्थापित करना चाहते हैं। लार्ज मनी मैनेजर एक बार में स्टॉक के लाखों शेयर नहीं खरीद सकते। इसके बजाय वे चरणों में खरीदना करते हैं ताकि वे कीमत को बहुत तेज़ी से न बढ़ाएँ और इससे जमा करना बहुत महंगा हो जाएगा। वे कीमतों को गिरावट का इस्तेमाल अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए करेंगे। एक प्रमुख स्तर अपट्रेंड के विरुद्ध शेयरों के लिए 50 SMA है।
प्रमुख मूविंग एवरेज पर शेयरों के लिए अधिकांश समर्थन मनी मैनेजर द्वारा 50 दिन के एसएमए पुलबैक पर खरीदना अपने दीर्घकालीन पदों को जोड़ने के कारण होते हैं। समय तब होता है जब संपत्ति को लंबी अवधि के होल्डिंग या निवेश के रूप में खरीदा जाता है और उच्च ऊंचाई और ऊंचाई चढ़ाव के दीर्घकालीन ट्रेंड पर पैदा करता है। संचय के तहत बाजारों को छोटा करना मुश्किल है क्योंकि कीमतें बहुत कम हैं और खरीदार किसी भी पुलबैक में आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। बाजार में पूंजी के प्रवाह के साथ संघर्ष करने की तुलना में उसके साथ जाना आसान है। शॉर्ट सेलिंग में ट्रेड करना और शुरुआती चरणों में रिवर्सल पर दांव लगाना जितना कठिन है। यह तर्क ऐसे बाजार से अलग है जिसका कारोबार किया जा रहा है। प्रतिरोध पैदा करते हैं, जहां बाजार एक विशिष्ट मूल्य सीमा पर खरीदारों से भरा निकलता है और फिर उस स्तर पर समर्थन होता है जहां कम कीमतों पर विक्रेताओं से बाहर हो जाते हैं। एक बाजार का वितरण संचय के विपरीत है। यही कारण है कि दीर्घकालीन गिरावट का कारण बनाते हैं। एक संपत्ति के धारक बाहर चाहते हैं। बड़े धन प्रतिबंध और निवेशक अपनी होल्डिंग को धीरे-धीरे बेचना शुरू कर देते हैं ताकि वे कीमत को बहुत तेजी से नीचे न धकेल दें। वितरण के तहत एक बाजार या स्टॉक में कीमत लगातार कम ऊंचाई और नीच चढ़ाव बनाती है क्योंकि विक्रेता खरीदारों को अभिभूत करते हैं और नए खोजने के लिए अपनी कीमतों को कम करते रहते हैं। जैसे ही प्रमुख समर्थन स्तर टूटते जाते हैं, स्टॉप लॉस शुरू होते जाते हैं, जिससे अधिक बिक्री और यहां तक कि कम कीमत भी हो जाती है। डीप खरीदार विक्रेताओं के साथ कीमतों को कम करने के लिए मजबूर हो जाते हैं और छोटे विक्रेता बिक्री के दबाव में जोड़ने के लिए कदम उठाना शुरू कर देते हैं। Down trending market up trending की तुलना में अधिक अस्थिर होता है क्योंकि शॉर्ट कवरिंग रैली ओवरसोल्ड स्तरों पर होती है और डीप खरीदार नीचे पड़ने के लिए वापस आते हैं। वितरण के तहत बाजार में रैलियों में बिकवाली देखने को मिलती है और फिर डाउन ट्रेंडिंग फिर से शुरू हो जाता है। डाउन ट्रेंड में कुछ रिवर्सल्स और रिवर्सल्स को पिछले समर्थन स्तर पर वापस पकड़ना संभव है, लेकिन डाउन ट्रेंड के दौरान खरीदने की कोशिश करना तीव्र ट्रेडों के लिए होना चाहिए क्योंकि आप लंबी अवधि की प्रवृत्ति और बाजार से पूंजी के प्रवाह के खिलाफ जा रहे हैं। बाजार को लंबी अवधि के अप ट्रेंड के लिए संचय और लंबी अवधि के डाउन ट्रेंड के लिए वितरण की आवश्यकता होती है। मूल्य सीमाएँ तब होती है जब एक बाजार में कारोबार किया जा रहा है और वर्तमान धारकों को सक्रिय व्यापारियों ने कीमतों में सीमाएँ स्थापित की हैं जहां वे खरीदार और बिक्री करेंगे। लंबी अवधि के लिए शेयर बाजार में तेजी का रुख है क्योंकि इसमें म्यूचुअल फंड के खरीदारों, सेवानिवृत्ति के खातों, कंपनी बायबैक और निवेशकों की मांग है। किसी भी बाजार में आप व्यापार करते हैं, आपको सुराग की तलाश करनी चाहिए कि क्या यह संचित या वितरित किया जा रहा है या अधिकांश प्रतिभागियों द्वारा सक्रिय रूप से कारोबार किया जा रहा है। मूल्य कार्रवाई की वास्तविकता का विरोध करने के बजाय अपनी पसंद के बाजार में या बाहर पूंजी के प्रवाह के पक्ष में व्यापार करने की आदत बनाइए। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर सिक्स, जितने बार समर्थन या प्रतिरोध स्तर पर परीक्षण किया जाता है, उतना ही अधिक संभावना है कि यह टूट जाएगा। पुराना प्रतिरोध नया समर्थन बन सकता है और पुराना समर्थन नया प्रतिरोध बन सकता है। चार्ट पर मूल्य प्रतिरोध और समर्थन का क्या कारण है?
कीमत में स्मृति है। यदि कीमत एक नई उच्च बनाती है तो उलट जाती है और कम हो जाती है। बहुत से लोग कम कीमतों पर स्टॉक रखने का फैसला करेंगे कि यदि स्टॉक उस मूल्य स्तर पर वापस आता है तो वे उसे तुरंत बेच देंगे। ये अधिकार विक्रेताओं का एक समूह बनाता है है जो पुराने मूल्य की प्रतीक्षा में उनके अनेक विक्रय लक्ष्य होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। जब कीमत पुराने उच्च मूल्य स्तर पर वापस आती है तो ये धारा बेच देते हैं और राहत महसूस करते हैं। वे खुश हैं कि उन्होंने उच्च कीमत पर बाहर निकलने का अपना दूसरा मौका नहीं गंवाया। यह बिक्री कीमत को फिर से नीचे भेजता है। मूल्य समर्थन स्तर पर बनाने के लिए भी ऐसा ही होता है। लोगों का एक समूह 98 डॉलर्स के लिए एक स्टॉक खरीदना चाहता है और जब कीमत 100 डॉलर जैसे मूल्य स्तर पर वापस खींचती है तो वे 105 डॉलर तक बढ़ जाती है। जो साथ खरीदना चाहते हैं, वे पहले मौका चूक गए। निराश होकर वे यह निर्णय लेते हैं कि यदि वह वापस 100 डॉलर पर आता है तो वे उस कीमत पर खरीद लेंगे। यह नए समर्थन स्तर पर अचूक खरीदना बनता है। वह अंदर आने के अवसर की प्रतीक्षा करते हैं। यह कारण है कि शेयरों के लिए प्रमुख समर्थन और प्रतिरोध स्तर बाजार सहभागियों के लिए आदि और लक्ष्य है। समर्थन और प्रतिरोध स्तर बार बार बाहर खेल सकते हैं जब तक कीमतों के लिए एक नई ट्रेडिंग रेंज में ब्रेकआउट नहीं आता है। यह बाजार जमा या वितरित होना शुरू नहीं होता। यह एक प्रवृत्ति बनाता है जो सक्रिय व्यापारियों को अभिभूत करता है और लंबी अवधि के धारक पैदा का निर्माण या वितरण करता है। लगातार उच्च या निर्माण कीमतों के एक नई प्रवृत्ति का निर्माण करता है जो सेट उच्च और निम्न की पुनारी पुनः सीमा को प्रतिस्थापित करते हैं। जब एक ट्रेडिंग रेंज का ब्रेकआउट होता है और बड़े विस्तर या संचायक एक बाजार पर कब्जा कर लेते हैं, तो वे इस प्रवृत्ति का कारण बनते हैं, लेकिन सीधे ऊपर या नीचे नहीं जाते हैं। बाजार में अभी-अभी एक दिशा में आगे बढ़ने का एक नया पैटर्न है। फिर आपूर्ति और मांग को पूरा करने और पीछे हटना। यदि किसी स्टॉक का 105 डॉलर का प्रतिरोध स्तर पुराना था और यह अचानक 108 डॉलर तक टूट जाता है, तो संभावना अच्छी है कि यह कम से कम एक बार फिर से 105 डॉलर पर वापस आएगा। यह उस समय कीमत पर खरीद पाएंगे जो 105 डॉलर से अधिक का ब्रेकआउट खरीदना चाहते थे, लेकिन वे मूल अवसर से चूक गए। दूसरे मौके को देखते हुए वे 105 डॉलर के ब्रेकआउट स्तर पर एक पुलबैक खरीदेंगे। जब वे ऐसा करते हैं तो वे यह समर्थन बनाता है, इसलिए पुराना प्रतिरोध एक अपट्रेंड में नए समर्थन बना जाता है। मोमेंटम और ट्रेंड ट्रेडर जो शुरुआती ब्रेकआउट से चूक गए थे, एक नए ट्रेड पर सवार होने के अवसर के लिए पहला पुलबैक खरीदते हैं, एक नए उच्च व्यापार में श्रेणी। पुराना समर्थन उस तरह काम करता है क्योंकि आधार एक स्थिति में फंस जाता है क्योंकि पुराना समर्थन स्तर खो जाता है। वे तय करते हैं कि अगर एक और मौका दिया जाता है तो वे बाहर निकल जाएंगे यदि कीमत पुराने समर्थन पर वापस आती है। यह बिकवाली का दबाव बनाता है क्योंकि पैसे गंवाने वाले स्टॉक के आधार कीमत के पुराने समर्थन स्तर पर वापस आने पर बाहर निकलने के लिए एक रैली की तलाश में है। जितनी बार प्रतिरोध और समर्थन का परीक्षण किया जाता है, उतनी ही अधिक संभावना है कि वे एक प्रवृत्ति में टूट जाएंगे, क्योंकि बाजार स्टॉक के मौजूदा धारकों के माध्यम से काम करता है और नए लोग स्टॉक में प्रवेश करते हैं। पुराने समर्थन और प्रतिरोध स्तर की पहचान करने की आदत बनाएं और जब तक वे एक सीमाबद्ध बाजार में हैं तब तक उनका व्यापार करें, फिर एक ब्रेकआउट व्यापार को देखें। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस।
Rule number seven, moving average प्रवृत्तियों को माप सकते हैं और प्रविष्टियों, निकास और पिछली स्टॉप के लिए सिग्नल बना सकते हैं। चार्ट पर मूविंग एवरेज किसी भी समय सीमा की किसी प्रवृत्ति की दिशा को मापने का सबसे तेज़ तरीका है। मूविंग एवरेज एक प्रवृत्ति में मूल्य क्रिया को सूचित करता है और दिखाता है कि किसी भी समय सीमा में औसत मूल्य का कौन सा पक्ष है। मूविंग एवरेज की ढलान और दिशा मूल्य कार्रवाई की दिशा और शक्ति को दर्शाता है। अगर कीमत वर्तमान में पाँच दिन की चलती औसत से ऊपर है, तो एक व्यापारी जानता है कि कीमत पाँच दिन की समय सीमा में अधिक हो रही है। एक प्रवृत्ति की पहचान करने का सबसे आसान तरीका है कि अपट्रेंड को उच्च ऊंचा और ऊंचा चढ़ाव के रूप में देखा जाए और डाउन ट्रेंड को निम्न उच्च और निम्न चढ़ाव के रूप में देखा जाए। किसी भी प्रवृत्ति को पहचान करने का एक तीव्र तरीका है कि आप अपने ट्रेड समय सीमा में मूल्य कार्रवाई बनाम चलती औसत को देखें। प्रमुख मूविंग एवरेज से ऊपर कीमत एक अपट्रेंड दिखाती है और इसके नीचे की कीमत एक डाउनट्रेंड दिखाती है। मैं प्रवृत्ति रेखाओं को मूल्य पैटर्न पर प्रवृत्ति की पहचान के लिए चलती औसत का उपयोग करना पसंद करता हूं क्योंकि वे सौ प्रतिशत मात्रात्मक हैं। एक चलती औसत गणित है। आप कम समय सीमा पर तेज चुन सकते हैं, जैसे कि 10 दिन एसएमए या 200 दिन का एसएमए जैसे लंबे समय तक अंतराल पर धीमा। आपके पास एक ऐसे हो सकते हैं जो एक घातीय चलती औसत का उपयोग करके नई कीमतों को आधार वजन देकर तेजी से बदलते हैं, या एक एसएमए के साथ एक समय अवधि में कीमतों का औसत है। जबकि मूविंग एवरेज सिग्नल की पवित्रता कब्र नहीं है, वे आपके ट्रेडिंग सिस्टम में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। व्यापार संकेतों के रूप में उपयोग किए जाने वाले ऐतिहासिक डेटा पर उनका बैकटेस्ट किया जा सकता है। यह ऐतिहासिक चार्ट पर उपयोग किया जा सकता है ताकि यह अध्ययन किया जा सके कि उनके आसपास मूल्य कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। मूविंग एवरेज का इस्तेमाल जोड़े में एंट्री और एग्जिट सिग्नल बनाने के लिए भी किया जा सकता है जब short term moving average long term को पार कर जाता है। मूविंग एवरेज का उपयोग एंट्री सिग्नल के रूप में किया जा सकता है जब कीमत उनके ऊपर टूट जाती है या जब कीमत उनके नीचे टूट जाती है तो नुकसान को रोक दिया जाता है। जब आप जीतने वाले ट्रेड को चलने देते हैं तो उनका उपयोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के रूप में किया जा सकता है और वे ट्रेडिंग आइडेंटिफिकेशन टूल है जो अन्य तकनीकी संकेतों के साथ संयुक्त होने पर सबसे अच्छा काम करते हैं। मूविंग एवरेज ज़्यादातर लोगों की राय को मात दे सकते हैं क्योंकि वे भविष्यवाणी के बजाय मूल्य कार्रवाई का पालन करते हैं। मुझे पता है कि सभी बेहतरीन व्यापारियों के पास चलती औसत के लिए व्यापारिक नियम हैं और उन्हें अपने व्यापार प्रणाली में कुछ हद तक उपयोग करते हैं। मैं आपसे पुर पुरजोर तरीके से आग्रह करता हूँ कि आप मूविंग एवरेज सिस्टम का अध्ययन करें, की आदत डाल लें, उनका बैकटेस्ट करें और उन्हें अपने पर इस्तेमाल करें। आप जिस बाजार में व्यापार कर रहे हैं उसमें क्या हो रहा है यह देखने के लिए चार्ट देखें। मूविंग एवरेज के बारे में जानने के लिए और भी बहुत कुछ है, लेकिन मैं यह अधिक विस्तार में नहीं जानूँगा क्योंकि मैंने इन संकेतों को समर्पित एक और किताब लिखी है और उस किताब का नाम है moving average one zero one incredible signal that will make you money in the stock market. Trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। Rule number eight, bull market का कोई दीर्घकालीन प्रतिरोध नहीं है और भालू बाजारों का कोई दीर्घकालीन समर्थन नहीं है। कई विक्रेता और कमजोर हाथ एक लंबी अवधि में निचले स्तर का अनुभव करने के बाद एक मंदी के बाजार से घुल जाते हैं। एक भालू बाजार में कीमतों में 20 परसेंट की गिरावट के दौरान प्रमुख समर्थन स्तर बार बार खो जाता है। स्टॉप लॉस शुरू हो जाते हैं, रैलियों को बेचा जाता है और डर धीरे धीरे पकड़ लेता है क्योंकि लोग अपने खातों से पैसे गायब होते देखते हैं।
जब लोग अपनी धारिता से बाहर ढेर हो जाते हैं तो निम्न, ऊंचा और निचला चढ़ाव पहचानने योग्य दीर्घकालिक पैटर्न होते हैं। एक डाउनट्रेंडिंग बाजार सबसे अधिक धारकों को हिलाकर रखने का सबसे अच्छा तरीका है और कीमतों को स्थिर करने का अवसर स्थापित करता है। एक ट्रेंड बैक अप शुरू करने से डाउनट्रेंडिंग के अंत में बहुत अधिक बिक्री दबाव कम हो जाते हैं। बाजार में सुधार और भालू बाजारों के दौरान मूल्य कार्रवाई के साथ बड़ा बदलाव यह है कि डिप्स खरीदना बंद हो जाता है, खरीदारों के कारण बाउंस किए बिना उन्हें कीमत में और गिरावट के साथ बदल दिया जाता है। प्रमुख समर्थन स्तर खरीदना कम नहीं करता है क्योंकि समर्थन पकड़ने में नहीं आता है और इसके बजाय मूल्य सीमाओं के ब्रेकआउट नकारात्मक पक्ष में होते हैं। भालू बाजारों में ताकत कम बचने के लिए बाधाएं आपके पक्ष में हैं, इसलिए आप बाजार से बाहर पूंजी के ट्रेंड और प्रवाह के दाएं ओर बने रहें। एक मंदी का stock market आमतौर पर अल्पकालिक होता है, पर एक या दो साल तक चलता है। कीमतों में गिरावट के बाद मुनाफे में ताला लगाने के लिए शॉर्ट कवरिंग रैलियों के कारण भालू बाजारों में बड़ी रैलियां होती हैं, फिर नीचे पकड़ द्वारा उनका पीछा किया जाता है। एक भालू बाजार का अंत तब होता है जब बिक्री अंत में समाप्त हो जाती है। कई लंबी अवधि की स्थिति धारक जगह पर छोड़ दिए गए हैं और डुबकी खरीदना नए धारकों में से अधिकांश बन गए हैं, जो बहुत कम कीमतों पर प्राप्त हुए इन नए धारकों को उनके नए पदों से रोकने के लिए कम उपयुक्त है। यह एक नए तल का निर्माण है जो धारणा करता है। बुल या भालू बाजारों में बड़ा ट्रेंड पर मूल्य समेकन के समय के बाद होता है। कीमतें स्थिर होती हैं और अंदर व्यापार करने के लिए नई रेंज ढूंढती हैं। समर्थन और प्रतिरोध का फिर से अर्थ होना शुरू हो जाता है और बाजार पूरी तरह से बगल में जाने लगता है। stock market इंडेक्स में ना तो बड़ा रिटर्न और ना ही नुकसान। यह अनिश्चितता का समय है। व्यापारियों को, निवेशकों को यह नहीं पता है कि आखिर ट्रेंड खत्म हो गया है या फिर एक नए ट्रेंड की शुरुआत हो गई है। यह एक ऐसा बाजार है जिसका ट्रेंड बनाने के लिए संचय या वितरण के बिना आगे और पीछे कारोबार किया जाता है। बुल मार्केट की प्राथमिकता प्राथमिक विशेषता बार बार नई ऊंचाई पर पहुंचने की क्षमता है, पहले 52 वीक्स हाई स्तर के साथ और फिर स्वल्पकालीन उच्च के साथ। तेजी की स्थिति के दौरान लघु विक्रेताओं को चोट लगती है क्योंकि प्रतिरोध अब बढ़ते हैं, कीमतों को वापस नहीं रखता है। चूंकि प्रतिरोध बार बार टूटता है, छोटे विक्रेताओं को कवर करने के लिए मजबूर होना पड़ता है। यह अधिक गति को बंद कर देते हैं, जो बड़े में गति व्यापारियों को ताकत खरीदने के लिए आकर्षित करते हैं। बुल मार्केट में खरीदारी को अंततः पुरस्कृत किया जाता है। डिप्स खरीदने से व्यापारियों और निवेशकों को अगली ऊंची स्तर की यात्रा को पकड़ने का मौका मिलता है। लंबे पदों के साथ जल्दी होना अंत में पुरस्कृत होता है। बुल मार्केट आमतौर पर कई वर्षों तक चलता है और लंबी अवधि के रिटर्न के लिए अधिकांश पूंजी प्रशंसा का स्रोत होता है। एक बड़े बुल रन के अंत में निवेशक से बाहर निकल सीखना लंबी अवधि के निवेशकों को खरीदने और रखने के रिटर्न में रूप में सुधार करेगा। ट्रेडर्स जो शेयरों को कीमतों की मजबूती को खरीदने से उन्हें डाउनट्रेंड में शॉर्ट करने के लिए स्विच करते हैं, उनके रिटर्न में काफ़ी सुधार होगा। व्यापारिक नियम होने से जो सीमाबद्ध बाजारों, अपट्रेंड और डाउनट्रेंड के लिए मूल्य पैटर्न की पहचान करता है ताकि आपका पर्यावरण के अनुसार व्यापार कर सके और आपकी लाभप्रदता में सुधार हो। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर नाइन, बाजार में जितना बड़ा गैप होगा, निरंतरता और प्रवृत्ति की संभावना उतनी ही अधिक होगी।
चार्ट पर प्राइस गैप आमतौर पर गैप की दिशा में ट्रेंड इंडिकेटर्स होते हैं। यह विकसित शेयरों और वस्तुओं के लिए विशेष रूप से सच है। अधिकांश अंतराल भरे हुए हैं, लेकिन एक अंतराल को भरने में महीनों या फिर एक वर्ष भी लग सकता है। इस बीच एक अच्छी प्रवृत्ति को पकड़ सकते हैं। यदि अंतर एक अंतराल और जाना बन जाता है तो दो दिनों, हफ्तों या महीने की एक प्रवृत्ति की ओर जाता है। एक गैप एंड गो का अर्थ है कि दिन का नम्र अंतराल बन रहा है और एक प्रवृत्ति अगले कुछ दिनों में सेट हो जाती है। जब कीमत में अंतराल विफल हो जाता है और अंतराल के दिन कीमतें में अंतर को भरने के लिए वापस चलता है तो उन्हें गैप एंड क्रैप कहा जा सकता है। यदि अंतराल व्यापार के पहले घंटे में नहीं भरता है तो संभावना है कि वे भरने नहीं जा रहे हैं और शेष दिन के अंतराल की दिशा में कीमत जा रही होगी। गैप को ट्रेड करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप पहले पुल बैक को गैप डे के निचले हिस्से में खरीद लें। यह आपको प्रवेश पर एक बेहतर जोखिम या वापसी अनुपात देता है, लेकिन कभी-कभी अंतराल इतना शक्तिशाली होता है कि पीछे नहीं हटते। आप सुबह अंतराल में खरीद सकते हैं, लेकिन अधिक जोखिम है कि क्योंकि आप नहीं जानते कि क्या अंतर रहेगा। आप दिन के अंत में अपने स्टॉप लॉस के साथ गैप अप डे के निचले स्तर के नीचे एक रूप में गैप भी खरीद सकते हैं। यह एक मजबूत गति और एक प्रवृत्ति निरंतरता की संभावना पर आधारित एक व्यापार है। गैप अप के रूप में बुलिश या गैप डाउन के रूप में मंदी जैसा कुछ चीज़ें हैं। यह एक मजबूत संकेत है और इन न, इसे नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। दिशा के खिलाफ दाव लगाना कुछ अच्छा नहीं है। ध्यान रखें कि खुले में अंतराल ने बोली की पूरी श्रृंखला को पार कर लिया है और कीमतों की एक पूरी श्रृंखला की मांग करता है। यह सुनना महत्वपूर्ण है कि यह आपको क्या बता रहा है। गैप एंड गो के स्थान पर भी विचार किया जाना चाहिए। ईटीएफ में एक ओवरसोल्ड 30 आरएसआई से 40 आरएसआई स्तर तक एक डाउन ट्रेंड में से एक गैप अप ट्रेंड में 30 आरएसआई से 70 आरएसआई तक ओवरबॉट में एक अप ट्रेंड की तुलना में बेहतर ट्रेंड होगा।
आरएसआई आमतौर पर 30 ओवरसोल्ड के निचले स्तरों से लेकर 70 ओवरबॉट के उच्च स्तरों तक होता है। एक ग्रोथ स्टॉक 200 मूविंग एवरेज से नीचे जा रहा है, संभावित रूप से खरीदारों को इन का समर्थन करने के लिए मिल जाएगा क्योंकि बिक्री अधिक हो गई है। एक लंबी प्रवृत्ति में देर से अंतराल एक प्रवृत्ति के अंत का संकेत दे सकता है। इन्हें थकावट के अंतराल कहा जाता है और आमतौर पर बड़ी मात्रा में होता है, जिससे दिन का अंत होता है शुरुआती कीमत या दिन के उच्च से कम। कमोडिटी और ग्रोथ स्टॉक इंडेक्स या बिग कैप स्टॉक की तुलना में अधिक आगे बढ़ सकते हैं और ट्रेड कर सकते हैं। इसलिए ट्रेडिंग प्रकार के बाजारों में अंतराल का और भी अधिक सम्मान किया जाना चाहिए। व्यापारी के पास उनकी निगरानी सूची में बाजारों में व्यापार निरंतराल के बारे में ठोस नियम होने चाहिए। व्यापार निरंतराल के लिए एक सफल तरीका खोजना बहुत लाभदायक हो सकता है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर टेन, आखिरी आवर्स अक्सर सच बताता है कि एक प्रवृत्ति वास्तव में कितनी मजबूत है। स्मार्ट पैसा आखिरी के घंटे में अपना हाथ दिखाता है, अपने पक्ष में पदों की चिन्हित करना जारी रखता है। जब तक कोई बाजार लगातार मजबूत बंद होता है तब तक जारी रहने के लिए एक अपट्रेंड की तलाश करेगा। अपट्रेंड के समाप्त होने की सबसे अधिक संभावना तब होगी जब पहले सुबह की रैली होती है, उसके बाद एक कमज़ोर बंद होता है। शेयर बाजार में ट्रेडिंग का पहला घंटा अवसर शौकिया घंटा होता है, जब बंद होने का समय लाई डिटेक्टर की तरह होता है। नए व्यापारियों को खुले में ट्रेडों का गलत पक्ष लेना लालच दिया जाता है, लेकिन अधिकांश स्मार्ट मनी यह देखना इंतजार करते हैं कि निर्णय लेने से पहले बाजार कैसे बंद होता है। भालू बाजारों में बाजार में गिरावट की प्रवृत्ति के उलट होने की उम्मीद में अधिक खुले की प्रवृत्ति होती है और जब यह व्यापारिक दिन के दौरान नहीं होते हैं तो वितरण पर बंद हो जाते हैं। एक बेल बाजार में बाजार आमतौर पर कम खुलता है और लाभ लेने पर कम होता है, संचय पर उच्च बंद होता है।
मेरा अनुभव में व्यापारियों को सुबह मुनाफा लेने की आदत डाल लेने और व्यापारी दिन के आखिरी के 30 मिनट के आधार पर प्रवेश निर्णय लेने से बेहतर सेवा मिलेगी। सुबह की कीमत की कार्रवाई अक्सर उलट जाती है और दिन के अंत की प्रविष्टियाँ पूरे कारोबार दिन के संदर्भ में क्या हुआ है इसका स्पष्टीकरण देती है। दिन के अंत का व्यापार मनोवैज्ञानिक रूप से भी बेहतर है क्योंकि आप दिन के व्यापारियों के इंट्राडे शेयर और इससे जूझ रहे अचालित एल्गोरिदम से बचते हैं। आपको बाजार में बड़े धन प्रबंधन को दीर्घकालीन संचय और वितरण का बेहतर परीक्षण मिलता है। दिन के अंत का कारोबार वह प्राथमिक तरीका था जिसका इस्तेमाल निकोलस दरवास एंड थॉमस ने अपनी संपत्ति बनाने के लिए किया था। दिन का अंत वह समय होता है जब कई प्रवृत्तियाँ अनुयायी अपने समय के संकेत लेते हैं। आप यह भी विचार कर सकते हैं कि क्या आप खुले में मुनाफा लेते हैं, करीब में प्रविष्टियाँ, या दिन के अंत में केवल व्यापार करते हैं। अपनी समय सीमा के अनुशासित तरीके से व्यापार करने की आदत डाल लें, जो भी रणनीति आप चुनते हैं। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर इलेवन, दो सौ दिन से ऊपर वह जगह है जहां बेल अपट्रेंड बनाते हैं। बुरे चीज़ें 200 दिनों के नीचे होते हैं। डाउन ट्रेंड, वितरण, भालू बाजार, दुर्घटना और दिवालिया। रेत में अंतिम रेखा जो एक लंबी अवधि के अपट्रेंड को दीर्घकालीन डाउनट्रेंड से अलग करती है और एक भालू बाजार से एक बेल बाजार दैनिक चार्ट पर 200 दिनों का एसएमए है। लंबी के ट्रेंड अनुयायियों के लिए जो उच्च समय सीमा को देखते हैं, देखने के लिए एक समान रेखा साप्ताहिक चार्ट पर 40 सप्ताह की चलती औसत होगी। जबकि कई पेशेवर व्यापारी और निवेशक इस लाइन को देखते हैं और कीमत के करीब आने की पर बिक्री और खरीदना शुरू करते हैं। 200 दिनों के बार वे संभावित रूप से जादुई कुछ भी नहीं है। यह जो करता है वह इस तथ्य की पहचान करता है कि कीमत पिछले 200 दिनों से अपने औसत से ऊपर या नीचे कारोबार कर रही है। यह अपनी लंबी अवधि की प्रवृत्ति को मापने का एक प्रभावी तरीका है।
एक बाजार के लिए एक भालू बाजार या मंदी या दुर्घटना में 20 परसेंट की गिरावट के लिए यह आमतौर पर पहले अपने 200 दिवसीय चलती औसत के माध्यम से गिर जाएगा। 200 दिन एक ट्रेंड ट्रेडर का पहला चेतावनी संकेत है कि ट्रेंड बदल गया है। खरीदार और पकड़ निवेशक व्यापारी पूंजी में अपना डाउन ट्रेंड को कम कर सकते हैं यदि वे इस रेखा के नीचे कीमत बंद होने पर अपनी लंबी स्थिति से बाहर निकलते हैं। जब कीमत 200 दिनों से नीचे बंद हो जाती है और इस लाइन पर रैली और बंद होने में विफल रहती है तो ट्रेडर्स शॉर्ट सेलिंग ट्रेडों की तलाश करते हैं, अपनी ट्रेडिंग जीत दर में सुधार कर सकते हैं। कीमत को आमतौर पर 200 दिनों की पहली कुछ यात्राओं पर समर्थन मिलता है और बेल इन गिरावट को शुरुआती उछाल और एक महीने जोखिम या इनाम अनुपात के लिए खरीदना चाहते हैं। एक युवक बुल मार्केट में यह आमतौर पर शुरुआती सपोर्ट लाइन होती है। बाद में एक बुल मार्केट में जब 200 दिन का नुकसान होता है तो कीमत इस लाइन पर वापस रैली करेगी। स्टॉक जो इन लाइन को देखते हैं और डाउन ट्रेंड शुरू करते हैं, वे अक्सर 200 दिन में बार बार रैली करेंगे। इससे पहले कि आगे वितरण शुरू हो जाए और स्टॉक गिर जाए। 200 दिन एक दीर्घकालीन डाउन ट्रेंड से लंबी अवधि के अपट्रेंड में को अपने एक तरीका है। इस लाइन के ऊपर के बाज़ारों में लगन पोजीशन और इस लाइन के नीचे शॉर्ट बिकवाली के लिए ऑर्डर्स बेहतर है। 200 दिनों का एक ट्रेंड सिस्टम फ़िल्टर के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, जो एंट्री सिग्नल लेने से पहले और एक काफियार के रूप में कार्य करता है। उदाहरण के लिए 50 आरएसआई से अधिक है और कीमत 200 दिनों के अधिक है। व्यापारियों को 200 दिनों से ऊपर जाने वाले ज़्यादातर मामलों में कम बेचने के कारोबार सोचने की आदत डालनी चाहिए। स्टॉक इंडेक्स की कीमतों में 200 दिनों में वापस बंद होने की प्रतीक्षा करना इसके लिए एक महत्वपूर्ण स्तर हो सकता है। लंबे समय तक भालू बाजार के बाद निवेशकों को वापस मिलेगा। यह एक नए बुल मार्केट का पहला संकेत है।
trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर ट्वेल्व, कई की तुलना में कुछ को देखना बहुत आसान है। व्यापार में एक मजबूत बढ़ती विकसित करने का सबसे अच्छा तरीका अध्ययन, परीक्षण, व्यापार और किसी विशिष्ट चीज़ में महारत हासिल करना है। किसी विशिष्ट बाजार, setup, chart pattern, trading system या स्टॉक के विशेषज्ञ के को हराना कठिन है। यदि आपके पास विशिष्ट स्टॉक या सेटअप की छोटी वॉचलिस्ट है तो आपके पास बेहतर मौका होगा यह जानने कि आपके स्टॉक प्रमुख मूविंग एवरेज और संकेतों के आपस कैसे चलते हैं, आपको दूसरों पर बड़े दे सकते हैं जो अपनी राय का व्यापार कर रहे हैं। पिछले दस वर्ष में आपका विशिष्ट बाजार प्रमुख तकनीकी संकेतों के आसपास कैसे चल गया, इसका अध्ययन आपको आवश्यक प्रदान करेगा। कई बाजारों में मूल्य कार्रवाई के व्यापार के लिए एक मजबूत प्रणाली विकसित करना। यह केवल आपके द्वारा खोजे जा रहा प्रवेश संकेतों और पैटर्न को खोजने की बात है जो आपको अधिक ट्रेडिंग विकल्प देगा। यदि आप छोटी घड़ी सूची सूख जाते हैं, एक विशिष्ट विंग प्राइस एक्शन अधिकार सिस्टम का व्यापार करने की आदत डाल लें ताकि आप व्यापार सही संकेतों के लिए एक सरल खोज बन जाए। trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर थर्टीन, ट्रेंड कभी एक पैसा भी नहीं बदलता है। रिवर्सल धीरे धीरे बनते हैं। पहली तेज़ी गिरावट हमेशा खरीदार ढूंढते हैं और पहली तेज़ी वृद्धि हमेशा विक्रेताओं को ढूंढते हैं। व्यापारी के लिए यह समझना महत्वपूर्ण है कि ट्रेंड सीधे ऊपर या सीधे नीचे नहीं जाता। इसके बजाय वे एक नई ऊंचाई से आगे, पीछे, निचले ऊंचाई के नीचे की ओर, ऊंचे ऊंचे स्थान पर और पीछे की ओर झुकता है। बाजार और शेयर शायद कभी दिन ब दिन सीधे नीचे गिरते हैं, यह कीमत में सीधा ऊपर जाते हैं। यह तक कि शेयरों और बाजारों में सबसे मजबूत अपट्रेंड पाँच दिन के एस्पेशन मूविंग एवरेज को बार बार नीचे ऊंचाई पर ले जाता है। डाउन ट्रेंडिंग स्टॉक इंडेक्स आमतौर पर कम जारी रखने के लिए पहले 30 आरएसआई पर कुछ बार उछलता है। भालू बाजारों में लगभग हमेशा 200 दिनों के एसएमए जैसा प्रमुख चलती औसत पर मजबूत रैलियां होती है, इससे पहले कि वे अंत में कई दिनों तक लुढ़कते और गिरते हैं। अपने दैनिक व्यापार से पीछे हटने और दैनिक चार्ट पर लंबी अवधि की प्रवृत्ति का परीक्षण प्राप्त करना महत्वपूर्ण है। इससे पहले कि आप बड़े बाजार की प्रवृत्ति के एक टुकड़े को पकड़ने में सक्षम हो, आपको प्रवेश करने के लिए अच्छा प्रमुख मूल्य स्तरों को ढूंढना होगा जहां आप अपने स्टॉक को हिट न कर सके। स्टॉक इंडेक्स में डाउन ट्रेंड 30 आरएसआई के पास उछलते हैं, जबकि अप ट्रेंड 70 आरएसआई के पास रुक जाते हैं। एसएमडी तकनीकी संकेत प्रवृत्ति में बदलाव को मापने का प्रयास करते हैं और एक नए शॉर्ट टर्म ट्रेड की शुरुआत में संभावित प्रविष्टियों का संकेत देते हैं। एक व्यापारी यह तय कर सकता है कि वे अपने चुने हुए समय सीमा में कितना ट्रेंड हासिल करने की कोशिश करना चाहते हैं और एक प्रवृत्ति के आधार पर कब्जा करने के लिए वे कितना लाभ देने के लिए तैयार हैं। व्यापारों के कीमतों में उतार-चढ़ाव के रूप में ट्रेंड को पकड़ने के तरीके खोजने की आदत डालनी चाहिए और फिर प्राथमिक बाजार की दिशा में जारी रहने चाहिए। सिस्टम के विकास के दौरान शेयर को छानने और एक प्रवृत्ति को पकड़ने की क्षमता एक व्यापारी की प्राथमिक जिम्मेदारी है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर फोर्टीन, सफल व्यापार लगातार कठिन काम को इतने बार करने बारे में है कि यह दूसरी प्रवृत्ति बन जाए। आसान व्यापार आमतौर पर खोने वाले व्यापार होते हैं। जब कोई ट्रेडर किसी ट्रेड में शामिल होने के लिए ट्रेड में प्रवेश करने में सबसे अधिक सहज महसूस करता है तो यह आमतौर पर अंत के करीब होता है। कीमत में गिरावट के कारण बड़े जोखिम या इनाम अनुपात के साथ प्रवेश संकेत लेना मुश्किल है। यह आमतौर पर बाजार में डर के कारण होता है।
किसी घटना के अत्यधिक डर के कारण प्रमुख समर्थन स्तरों पर खरीदारी के सबसे अच्छे अवसर होते हैं, जो कीमतों में गिरावट को टारगेट करते हैं। अधिकांश समय आशंकित घटना घटित नहीं होती है और बड़ी रैली तब होती है जब दुनिया के अंत से बचा जाता है। व्यापारी और निवेशक अक्सर कहते हैं कि वे एक प्रमुख समर्थन स्तर या बड़े पुलबैक खरीदना चाहते हैं और यह तक कि एक विशिष्ट मूल्य लक्ष्य भी है, लेकिन अक्सर बाजार की आशंकाओं के कारण पुलबैक और डिप होते हैं। संभावित डिप खरीदना डर से इतना भयम हो जाता है कि वे अपने वांछित प्रवेश संकेत नहीं ले सकते क्योंकि उनकी भावनाएं हावी हो जाती है। अधिकतम खरीदार के अक्सर इन झूठे आकांक्षाओं की ऊंचाई पर होते हैं कि जिनका भविष्य की कीम, कीमत पर वास्तविक में बहुत कम आधार होता है। बेशक डर अपने आप में एक संकेत नहीं है। डर वह है जो ट्रेडिंग सिग्नल बनाता है, क्योंकि कीमत अत्यधिक ओवरसोल्ड स्तर, प्रमुख दीर्घकालीन चलती औसत और पुराने मूल्य समर्थन क्षेत्रों तक पहुंच जाती है। एक और कठिन प्रविष्टि यह है कि मूल्य सीमा से बाहर नहीं ऊंचाइयों पर ब्रेकआउट खरीदना है। प्रतिरोध पर प्रारंभिक ब्रेकआउट ऐसा महसूस करेंगे कि आप बहुत अधिक खरीद रहे हैं, पीछा कर रहे हैं या डर से खरीद रहे हैं। नए ऑल टाइम हाई तक यह ट्रेंड नए मूल्य स्तर पर ब्रेकआउट के बाद ही हो सकता है। मोमेंटम ट्रेडर्स और ट्रेड फॉलोअर्स के सबसे अच्छे ट्रेड आमतौर पर वे हैं जो एक नए मूल्य क्षेत्र में शुरुआती ब्रेकआउट में दर्ज किए जाते हैं और फिर हफ्तों और महीनों में दिनों, हफ्ते या महीनों के लिए उच्च या निम्न स्तर पर ट्रेड करते हैं। व्यापार करने में दो सबसे लाभदायक तरीके हैं: अत्यधिक चढ़ाव खरीदना जो निराधार आशंकाओं के कारण है, या एक बड़ा ट्रेंड की शुरुआत में ब्रेकआउट या गति खरीदना। इससे बड़ा मुनाफा की सवारी करना है। दोनों करना मुश्किल है क्योंकि एक व्यापारी को अपने डर को दूर करना होगा। एक व्यापारी को लाभदायक बनने वाली सभी चीज़ें करना मुश्किल होती है। प्रारंभिक ताकत, छोटी प्रारंभिक कमजोरी खरीदें, ब्रेकआउट खरीदें, ब्रेकडाउन को कम बेचें और एक विजेता को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलने दें।
एक हारे हुए को कम करें और जब आप जो तब स्वीकार कर लेते हैं। वित्तीय बाजार काउंटर सहज ज्ञान युक्त हो सकता है, क्योंकि जब चीज़ें सबसे स्पष्ट प्रतीत होती है तो आमतौर पर अवसर भी चूक होता है। अवसर निश्चितता की स्थिति में मौजूद होता है, जब बहुत यह देखने के लिए इंतज़ार कर रहा है कि क्या होगा और कीमत आगे कहाँ जाएगी। कीमत आमतौर पर उस दिशा में जाएगी जो बहुत के लिए सबसे अधिक वित्तीय और भावनात्मक दर्द का कारण बनता है, क्योंकि बहुमत आमतौर पर लंबी अवधि में गलत होते हैं। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर फिफ्टीन, सबसे अच्छे ट्रेड लगभग तुरंत काम करते हैं। सबसे अच्छे ट्रेड वे हैं जो आपके एंट्री सिग्नल मापदंडों के अनुकूल होते हैं और एक मूल्य स्तर पर स्टॉप लॉस होता है जो व्यापार के सफल होने से पहले हिट होने की संभावना नहीं होती है। जब आपके पोजीशन का आकार सेट किया जाता है ताकि स्टॉप लॉस प्लेसमेंट आपके संभावित नुकसान के आकार की सीमा कर दे, तो यह गेट के बाहर एक अच्छा व्यापार है। लेकिन सबसे अच्छा व्यापार है वे जो तुरंत आपके पक्ष में जाता है, क्योंकि आपकी प्रविष्टियाँ सही समय पर हुई थी। इन ट्रेडों से जुड़े थोड़ा तनाव है क्योंकि यह तुरंत लाभदायक है और आपका स्टॉप लॉस शुरू से ही सुरक्षित है। आप जल्दी से महसूस करते हैं कि यह एक जीतने वाला व्यापार होगा और आपका ध्यान सफल होने पर अपने विजेता को प्रतिबंध करने के तरीके पर संस्थापित हो जाता है। आपका समय और ऊर्जा इस बात पर खर्च की जाएगी कि आप मुनाफे को लॉक करने के लिए ट्रेड कैसे और कब बाहर निकले। यदि आप गिरते हुए चाकू को पकड़ने के लिए कदम बढ़ाने के बजाय या ऊपर की ओर विस्फोट करने वाले स्टॉक को बेचने के बजाय उस दिशा में एक प्रारंभिक कदम की प्रतीक्षा करते हैं जिसमें आपका प्रवेश करना चाहते हैं, तो शुरुआत से एक जीतने वाला व्यापार होने की संभावना बढ़ती है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस।
रूल नंबर सिक्सटीन, इच्छाधारी सोच को दूर करना चाहिए। शेयर बाजार में आशा एक खतरनाक भावना है। एक बड़ी जीत वाली व्यापार की आशा लोगों को बहुत बड़ा आकार की स्थिति लेने के लिए प्रेरित करती है, उन्हें और भी बड़ा नुकसान के लिए खोलती है। हानि के लाभदायक होने की गलती आशा कुछ व्यापारियों को अपने प्रारंभ स्टॉप लॉस को अनेकदा करने और एक प्रवृत्ति के गलत पक्ष पर बहुत लंबे समय तक बने रहने के लिए प्रेरित करती है। एक छोटे खाते को एक बड़े खाते में बदलने की उम्मीद जितनी मजबूत होगी, उतनी ही अधिक संभावना होगी कि एक व्यापारी जोखिम भरे ट्रेडों के सिग्नल हो और अपने छोटे खाते को शून्य पर ले जाए। आशा एक शक्तिशाली उपकरण है। यह जब धैर्य और दृढ़ता के साथ सीखने, अध्ययन करने और बढ़ने के लिए एक व्यापारी के जुनून को बढ़ावा देती है। हालांकि आशा एक व्यापारी योजना नहीं है, यह एक संकेत भी नहीं है और यह एक गाइड नहीं है कि क्या करना है। जब आपके ट्रेडिंग खाते के बारे में निर्णय लेने की बात आती है तो व्यापारियों को ट्रेडिंग नियमों के लिए तथ्यों और भावनाओं के लिए ट्रेडिंग आशा की आदत डालनी चाहिए। आशा व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारण के लिए एक महान उपकरण है, लेकिन व्यापारी निर्णय लेते समय एक भयानक मार्गदर्शक है। रूल नंबर सेवेंटीन, स्पष्ट झूठ और अप्रत्याशित पर दांव लगाकर पैसा बनाया जाता है। स्पष्ट व्यापारी जो हर कोई सोचता है कि कई बैनर नहीं है, आमतौर पर काम नहीं करते, क्योंकि जब कोई व्यापार स्पष्ट हो जाता है तो बहुत देर हो चुकी होती है। जैसे जैसे विजेता व्यापारी मुनाफे में ताला लगाने के लिए अपनी निकास रणनीति तैयार करते हैं, लाभहीन व्यापारी देर से आने वाले ट्रेंड का पहचान करने के लिए अपनी प्रविष्टियों की तैयारी कर रहते हैं। अप्रत्याशित रूप से नियमित रूप से होता है क्योंकि विकास स्टॉक किसी भी संभव से अधिक हो जाता है, लेकिन शुरुआती खरीदार और भालू बाजार अपेक्षा से अधिक गहरे हो जाते हैं क्योंकि नुकसान का डर किसी भी मोल मूल्यांकन को ओवरराइड करना शुरू कर देता है। जब आप लंबे ट्रेड से सभी सहमत हो तो सावधान हो जाए। खरीदेगा कौन? अगर हर कोई सोचता है कि आप कीमत में गिरावट खरीदने के लिए पागल हैं क्योंकि दुनिया ख़त्म हो सकती है तो अधिकांश बिक्री दबाव पहले से ही ख़त्म हो जाना चाहिए और एक रैली के लिए एक बाज़ार होना चाहिए। हर कोई आपके व्यापारिक संकेत से नफरत करता है। एक अच्छा है क्योंकि यह मार्गदर्शकता है कि बहुमत पहले से ही अपना कदम उठा चुके हैं और आप सबसे पहले एक नई प्रवृत्ति या उलट खोज कर रहे हैं। भावुकता में चरम इस बात का संकेत है कि बहुमत पहले ही अपना कदम बढ़ा चुके हैं और एक नए कदम निकट हो सकता है। स्पष्ट या अप्रत्याशित व्यापारिक संकेत नहीं है, इसलिए आपको ऐसे तकनीकी संकेतों की तलाश करनी होगी जो बाजार की चरम भावना के अनुरूप हो। विरोधाभास होने की आदत डाल ले। बहुसंख्य लोग सोचते हैं कि किसी प्रवृत्ति को तुरंत रोकना है, यह हमेशा के लिए चलेगा, तो आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। आपने सर्वोत्तम संकेतों का व्यापार करें जब बहुसंख्य सोचते हैं कि आप पागल हैं। रूल नंबर एटीन, एक खोने वाले व्यापार में आप पैसा खर्च होता है, लेकिन एक खोने वाले व्यापार को हाथ से बहुत दूर जाने के से आप अपने तांत्रिक को खो सकते हैं। अपनी नसों और अपनी पूंजी की खातिर घाटे में कटौती करें। एक व्यापारी पैसा खोकर वापस आ सकता है, नुकसान होता है। पूरे ट्रेडिंग खाते को खोने के बाद बहुत सारे महान व्यापारी वापस आ गए। एक व्यापारी के लिए अपना आत्मविश्वास खोने के बड़ा वापस आना बहुत कठिन होता है। समय और ऊर्जा एक भयानक उपयोग आपको स्टॉप लॉस के माध्यम से एक व्यापार को आपके खिलाफ जाने दे रहा है, फिर इससे बड़ा और बड़ा होने पर पकड़ रहा है। एक दिन बर्बाद करना और एक खोने वाला व्यापार पर जोर देना, यह उम्मीद करने है कि वह वापस आ जाएगा, समय की बर्बादी है। जहां आपने योजना बनाई थी वहां आपने नुकसान उठाना और अपने जीवन के साथ आगे बढ़ना हमेशा बेहतर होता है। एक छोटे से नुकसान को बड़े नुकसान में बदलना आर्थिक और भावनात्मक दोनों रूप से महंगा है। यदि आप लंबी अवधि के लिए व्यापारी बनना चाहते हैं तो यह महत्वपूर्ण है कि आप हमेशा उस छोटे नुकसान को उठाएं जहां आपने तनाव प्रबंधन के लिए योजना बनाई थी।
अधिक उत्पादक तरीके हैं जो एक व्यापारी कीमत के हर टिक को देखने से अपना समय व्यक्त कर सकते हैं और प्रार्थना करते हैं कि यह उलट जाए ताकि वे वापस बाहर निकल सके। अपनी मानसिक पूंजी और अपने सबसे मूल्यवान संपत्ति, समय के नुकसान को सीमित करने के लिए अपना प्रारंभ स्टॉप लॉस लेने की आदत डाल लें। trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर 19, कभी भी व्यापार की स्थिति का आकार इतना बड़ा न करें कि आपकी भावनाएं आपकी ट्रेडिंग योजना पर हावी हो जाए। आपको एक पोजीशन साइज के साथ ट्रेड करना होगा जिसे आप मानसिक और भावनात्मक दोनों तरीके से संभाल सके। कई व्यापारियों को समय के साथ बड़े आकार का निर्माण करना पड़ता है क्योंकि व्यापार का तनाव और उनकी पूंजी को जोखिम में डालने से अप्रिय प्रतिक्रियाएं होती है। आपको स्थिति के आकार के साथ व्यापार करना होगा जो आपके भावनाओं और अहंकार को नियंत्रण में रखता है। जिस क्षण आपको अपनी ट्रेडिंग योजना का पालन करने में परेशानी होने लगती है क्योंकि आप नुकसान नहीं उठाना चाहते, यह स्वीकार करते हैं कि आप गलत हैं और बाहर निकले, आप एक खतरे के क्षेत्र में प्रवेश कर चुके हैं। आपका व्यापार एक व्यवसाय की तरह आयोजित किया जाना चाहिए। जब आपके दिल की धड़कनें तेज़ होती है और हथेलियां पसीने से तरह हो जाती है तो कुछ गलत हो गया है। अपनी स्थिति का आकार कम करें ताकि एक जीत अभी भी सार्थक हो लेकिन आप एक भावनात्मक स्थिति में व्यापार कर सकते हैं। किसी स्टॉक के 500 शेयरों का व्यापार न करें जिसमें आपको केवल 100 शेयरों का व्यापार करना चाहिए। अधिकांश व्यापारियों को 50 या 100 डॉलर खोने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन 500 डॉलर और 1000 डॉलर यह अधिक खोना का विचार उन्हें शारीरिक रूप से बीमार बना देता है। आप उस स्थिति के आकार के साथ व्यापार नहीं कर सकते जो आपके ट्रेडिंग योजना का पालन करने की आपकी क्षमता को बड़ा करता है। उस आकार का पता लगाएं जो आपके व्यापार से भावनात्मक गतिशीलता को हटा देता है। यदि 500 शेयर आप पर दबाव डालते हैं, तब तक 300 या उससे कम पर जाएं जब तक कि आप आराम की स्थिति में व्यापार नहीं कर सकते। याद रखें कि प्रत्येक व्यापार आपके अगले 100 में से सिर्फ एक है। यह सिर्फ एक व्यापार है। एक पोजीशन साइज ट्रेडिंग करने की आदत डाल लें जो आपको भावनात्मक रूप से न्यूट्रल रखेगा।
रूल नंबर ट्वेंटी, बाजार का व्यापार करें, पैसों का नहीं। ट्रेडिंग निर्णय मूल्य कार्रवाई के आधार पर किया जाना चाहिए, न कि पैसे बनाने की आवश्यकता के आधार पर। स्टॉप लॉस उस मूल्य स्तर पर आधारित होना चाहिए जिसे आप गलत साबित कर रहे हैं, न कि उस स्तर पर जहां आपने वह सारा पैसा खो दिया है जिससे आपको खोने के लिए खड़े हो सकते हैं। लाभ लक्ष्य मूल्य प्रतिरोध के तकनीकी स्तरों पर निर्धारित किया जाना चाहिए, न कि आपके स्वयं के लाभ लक्ष्य पर। ट्रेड पर खोई या प्राप्त राशि के बजाय आपके वास्तविक ट्रेडिंग सिस्टम के आधार पर ट्रेड करें। आप एक व्यापार से बाहर नहीं निकलते क्योंकि आपने सौ डॉलर से अधिक का नुकसान किया है। आप एक व्यापार से बाहर निकलते हैं क्योंकि आपका स्टॉप लॉस मारा गया था। आप अपने स्टॉप लॉस को अपनी कुल ट्रेडिंग पूंजी के वन परसेंट नुकसान पर मनमाने ढंग से सेट नहीं कर सकते। आप मूल्य स्तर पाते हैं जो आपको दिखाया गया है कि आपका व्यापार लगता है और स्थिति का आकार ताकि आप आध्यात्मिक हानि आपकी कुल व्यापारी पूंजी का एक प्रतिशत हो। अन्य क्षेत्रों के पेशेवर रुकते नहीं हैं और उस पैसे की गणना करते हैं जो उन्होंने दिन के माध्यम से कमाया है। वे प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित करने में बहुत व्यस्त हैं। अपने ट्रेडिंग सिस्टम पर ध्यान केंद्रित करने की आदत डाल लें और किसी विशेष क्षण में आप जो पैसा कमा रहे हैं या खो रहे हैं उसके बजाय प्रविष्टियों, निकास और स्थिति के आकार की प्रणालियाँ का पालन करें। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर ट्वेंटी वन, जब करने को कुछ ना हो तो कुछ न करें। ट्रेडर्स ट्रेडों में प्रवेश करके पैसा खो देते हैं जो उन्हें बोरियत के कारण नहीं करना चाहिए था, क्योंकि वे कुछ करने की कोशिश कर रहे थे। एक व्यापार लेने की प्रणाली एक अच्छे जोखिम या इनाम अनुपात और सफलता की संभावना के साथ एक अच्छा संकेत होना चाहिए। खराब ट्रेड आमतौर पर इसलिए होता है क्योंकि एक ट्रेडर अधीर हो जाता है और जल्द से जल्द पैसे कमाना चाहता है। ट्रेडों को खोना तब होता है जब एक अच्छा प्रवेश संकेत आपके स्टॉप लॉस की ओर ले जाता है, जबकि एक खराब ट्रेड वह होता है जिसमें आपको शुरुआत नहीं करनी चाहिए। खराब ट्रेडों को रोकने की क्षमता से ट्रेडर को इतना ही फ़ायदा हो सकता है जितना कि अच्छे ट्रेडों को लेने से।
एक व्यापारी को खुद को उबने देना होता है और सही समय का इंतज़ार करना होता है। एक व्यापार के लिए जल्दी होने से आपको पैसे खर्च हो सकते हैं क्योंकि आप सामने एक संकेत चल रहा है जो कभी नहीं हो सकता। एक चाल में देर से व्यापार का पीछा करना भी खतरनाक है क्योंकि जोखिम या इनाम अनुपात एक प्रवृत्ति अग्रम के रूप में अनुकूल नहीं होगा। जब तक कोई संकेत न हो, कुछ न करने की क्षमता विकसित करने के लिए एक शक्तिशाली और लाभदायक आदत है। आत्म संयम, धैर्य और आवेग नियंत्रण आपको बहुत सारा समय, पैसा और विवेक बचाएगा। रूल नंबर ट्वेंटी टू, जो हो रहा है उसका व्यापार करें, वह नहीं जो आपको लगता है कि होने वाला है। भविष्य कहने वाला तकनीकी विश्लेषण और प्रक्रियाशीलता तकनीकी विश्लेषण के बीच एक बड़ा अंतर है। भविष्यवाणी करने की कोशिश कर रही है कि भविष्य में कीमतें कहाँ जाएंगी और उस विश्वास के आधार पर ट्रेडों को लेना होगा। एक संकेत के बाद ये एक प्रवृत्ति की शुरुआत का संकेत देने के बाद प्रतिक्रियाशीलता व्यापार एक व्यापार लेने पर आधारित है। यह विश्वास करना भविष्य सूचक है कि शेयर बाजार एक भालू बाजार से बाहर जा रहा है और उस विश्वास के आधार पर खरीदारी करें। जब कोई प्रमुख इंडेक्स 200 दिन के मूविंग एवरेज से ऊपर और बंद हो जाता है तो शेयर बाजार में खरीदारी करने की योजना बनानी प्रक्रियाशीलता व्यापार है, क्योंकि यह पहला संकेत है कि बाजार भालू बाजार से बाहर आ रहा है। लाभप्रदता के लिए सबसे बड़ी छलांग तब आती है जब हम बाजार में जो होना चाहिए उसके आधार पर व्यापार करना बंद कर देते हैं और इसके बजाय व्यापार संकेतों को सीखते हैं जो कि हो रहा है पर प्रक्रिया करते हैं। चार्ट पैटर्न, मूविंग एवरेज और श्रेणियों के ब्रेकआउट संकेतों के आधार पर ट्रेंड को पकड़ने के लिए डिज़ाइन किया गया है। आपको मात्रात्मक संकेतों का व्यापार करना चाहिए जो आपको अपनी समय सीमा में एक प्रवृत्ति को पकड़ने की अच्छी संभावनाएं देता है। बाजार आपकी राय की परवाह नहीं करता है, यह सभी प्रतिभागियों के कार्यों के आधार पर वह जाएगा जहां वह जाना चाहता है। प्रवाह के साथ जाने की आदत डाल लें और यह अनुमान लगाने की कोशिश करने से बचें कि प्रवाह कहाँ जा रहा है।
trading habits, दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर ट्वेंटी थ्री, दर्द। कमजोरियों के प्रकार के आधार पर सिस्टम विकसित करें। जब वे काम नहीं कर रही हो या आप उन्हें ड्रॉडाउन के दौरान छोड़ दें। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों में से एक व्यापारी व्यापार शुरू करने से पहले पूछ सकता है कि पूंजी में कितनी गिरावट वे छोड़ने से पहले सहन कर सकते हैं। यदि आप ट्रेडिंग पूंजी में हंड्रेड थाउजेंड डॉलर से शुरुआत करते हैं तो क्या आप टेन परसेंट नीचे आने के बाद अपने सिस्टम का व्यापार करना बंद कर देंगे? क्या आप नाइन्टी थाउजेंड डॉलर्स सबसे अधिक दर्द है जैसे आप छोड़ने से पहले ड्रॉडाउन में संभाल सकते हैं? क्या आप एटी फाइव थाउजेंड डॉलर या एटी थाउजेंड डॉलर पर व्यापार करना जारी रख सकते हैं? यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जिसका उत्तर आपकी ट्रेडिंग यात्रा शुरू करने से पहले दिया जाना चाहिए। अपने व्यापार की संरचना करें ताकि आपके पास एक गिरावट से टूटने की कम संभावना हो। उदाहरण के लिए, व्यापारियों को अपने रिटर्न के लिए पैरामीटर सेट करना होगा। उदाहरण के लिए, 20 परसेंट वार्षिक रिटर्न को अधिकतम 5 परसेंट की गिरावट के साथ लक्षित करना, 10 प्रतिशत अधिकतम ड्रॉडाउन के साथ अधिक आक्रामक लक्ष्य 30 परसेंट वार्षिक रिटर्न हो सकता है। आपके रिटर्न की आक्रामकता अपने ड्रॉडाउन के साथ संदर्भ होगी। आपका वांछित रिटर्न जितना बड़ा होगा, आपको उतना ही अधिक जोखिम उठाना पड़ेगा और स्ट्रीट खोने के दौरान गिरावट का अनुभव करने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। जीतने के प्रतिशत और जोखिम के लिए आपका सिस्टम डिज़ाइन आपको जोखिम सहनशीलता और वापस लक्ष्यों को अध्ययन में रखकर बनाना जाना चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि आपका अधिकतम ड्रॉडाउन इक्विटी उच्च से 5 परसेंट हो तो प्रति ट्रेड आपका जोखिम आधे से एक प्रतिशत प्रति ट्रेड होना चाहिए। आपके सिस्टम का जितना जीतने का प्रतिशत इतना अधिक होना चाहिए कि एक पंक्ति में कई हराने वाले आपको पाँच परसेंट से अधिक की गिरावट ना दे। एक गिरावट किसी भी न्यू इक्विटी हाई पर आधारित है। यदि आपके पास हंड्रेड थाउजेंड डॉलर से हंड्रेड एंड टेन थाउजेंड डॉलर तक जाते हैं और नाइन्टी नाइन थाउजेंड डॉलर पर वापस आते हैं तो यह एक न्यू इक्विटी हाई से दस परसेंट की गिरावट है, भले ही यह हंड्रेड थाउजेंड डॉलर की मूल्य शुरुआती इक्विटी से केवल एक परसेंट की गिरावट है। कई व्यापारी अपनी शुरुआती इक्विटी से होने वाले मुनाफे के साथ जुए की गलत करते हैं क्योंकि वे इसे घर का पैसा समझते हैं। एक बार जब वे आपके खाते में चले जाते हैं तो लाभ आपका होता है।
और यदि आप उन्हें रखना चाहते हैं तो आपको उनके साथ उसी देखभाल के साथ व्यवहार करने की आवश्यकता होगी जिस तरह से आपने पैसे की सुरक्षितता की थी। व्यापारी पूंजी में अधिकतम गिरावट को याद रखने की आदत डालें जिससे आप मानसिक और भावनात्मक रूप से सहन कर सकते हैं और अपने व्यापार प्रणाली के साथ स्थिति, आकार और जोखिम के साथ इस तरह से डिज़ाइन करें कि आप कभी भी अपने ब्रेक इवन पॉइंट पर न पहुँचे। रूल नंबर ट्वेंटी फोर, फ्लेक्सिबल बने रहे और बाजार मूल्य कार्रवाई के प्रवाह के साथ चले। जिद, अहंकार और भावनाएँ प्रवेश और निकासी के लिए सबसे खराब संकेत है। भावनाएँ और अहंकार सबसे खराब व्यापारिक संकेत है। बाजार में प्रवृत्ति की पहचान करने की बजाय अधिकांश बाजार सहभागी अपने भावनाओं के आधार पर काम करते हैं। आपको ट्रेंड खोजने पर ध्यान देना चाहिए और फिर उस संचय या वितरण के दिशा में व्यापार करना चाहिए। यह आपको अन्य कम अनुशासित बाजार सहभागियों पर पर्याप्त बढ़त प्रदान करेगा। जब आपकी प्रतियोगिता डाउन ट्रेंड में देर से बिक रही है क्योंकि उन्हें पैसे खोने का डर है, तो आप एक महान जोखिम या इनाम अनुपात के साथ खरीद सकते हैं। जब लोग मूल्य आधार के ब्रेकआउट को सर्वकालिक उच्च तक खरीदने से डरते हैं, तो आप उच्च खरीदने और उच्च बेचने के लिए गतिज संकेत ले सकते हैं। डाउन ट्रेंड, अप ट्रेंड और रेंज बाउंड मार्केट की अलग अलग विशेषताएँ हैं और सफल ट्रेडर यह पहचानता है कि वे किस तरह के मार्केट में और प्राइस एक्शन के सामने आने पर ट्रेड कर सकते हैं। मूल्य कार्रवाई के आधार पर अच्छे संकेत लेने की आदत डाल ले और अपनी राय और भविष्यवाणियों को दरवाजे पर छोड़ आए। रूल नंबर ट्वेंटी फाइव, एक व्यापारी तभी सफल हो सकता है जब उसके एक व्यापारी के रूप में खुद पर विश्वास हो, एक विजेता के रूप में उनकी ट्रेडिंग प्रणाली हो और यह जानने ले कि वह अनुशासित रहे। अपना होमवर्क करने के बाद खुद पर विश्वास आएगा और आपने साबित कर दिया है कि अनुशासन के साथ अपनी ट्रेडिंग योजना का पालन करने के लिए आप पर भरोसा किया जा सकता है। नए व्यापारियों को आने पहले वर्ष में असफल होने का सबसे बड़ा कारण यह है कि वे व्यापार में कोई भी क्षमता रखने से पहले अपनी व्यापारिक क्षमताओं पर विश्वास रखते हैं।
एक व्यापारी के रूप में आपने आप पर विश्वास आपकी सफलता के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन इसके लिए आवश्यक विश्वास होना चाहिए। आपके पास एक बढ़त के साथ एक व्यापार प्रणाली होनी चाहिए। आपको अपने जोखिम का प्रतिबंध करना चाहिए और अपने खाते को उड़ाने से बचाने के लिए आपके पास आत्मनियंत्रण होना चाहिए। इन सबसे ऊपर जब आप सीखते हैं कि किसी विशेष स्थिति में क्या करना है तो आपको व्यापार की गर्मी से सही काम करने के लिए खुद पर भरोसा करना चाहिए। आत्मविश्वास के बिना आप प्रभावी ढंग से ट्रेडों में प्रवेश करने में असमर्थ होंगे, लेकिन बहुत अधिक आत्मविश्वास के साथ आप बहुत बड़ा व्यापार करेंगे और खुद को नष्ट कर देंगे। अपने आप पर विश्वास रखें कि आप न केवल सही काम करेंगे, बल्कि आप गलत चीज़ों से भी बचेंगे। रूल नंबर 26। एक बात जो मैंने वर्षों के व्यापार से सीखी है वह यह है कि प्रॉब्लम्स इक्वल्स टू अपॉर्चुनिटीज़। सबसे मजबूत डाउन ट्रेंड जो छोटे विक्रेताओं को पसंद है, आमतौर पर एक कथित संकट के दौरान आता है। बुल मार्केट के दौरान ट्रेडर जो डिप्स खरीदते हैं जहां स्टॉक इंडेक्स 30 आरएसआई या 200 डे मूविंग एवरेज के करीब आता है, आमतौर पर अधिकतम डर के माहौल में होते हैं। मूल्य निवेशकों के लिए सुरक्षा का सबसे अच्छा मार्जिन अलग अलग शेयरों में बड़े मूल्यांकन पर खरीदना चाहते हैं। आमतौर पर बाजार में संकट के दौरान होता है, वे व्यक्तिगत कंपनी में भी हो सकता है, जो मौलिक मूल्यांकन के बजाय नुकसान के डर के आधार पर कीमतें में भारी गिरावट पैदा करते हैं। संकट से जो अवसर आते हैं वह है कम समय में बेचना, बाद में डर खरीदना और जब दुनिया ख़त्म नहीं होती है तो राहत रैली को बेचना। लेकिन आप सिर्फ संकट में नहीं खरीद सकते। आपको संकट के लिए सही संकेत के कारण इंतज़ार करना होगा जो आपको कम खरीदने या बेचने के लिए कहता है। आपको संकेत प्रतिक्रियाशीलता, तकनीकी विश्लेषण, पिछले समर्थन और प्रतिरोध स्तर, चार्ट पैटर्न पुष्टिकरण और एमएसीडी, आरएसआई और प्रमुख चलित औसत जैसे तकनीकी उपकरणों पर आधारित होना चाहिए। हर संकट में अवसर की तलाश करें। अपने आप से पूछें कि सबसे अच्छा जोखिम या इनाम अनुपात शॉर्ट सेलिंग, डीप खरीदने और ट्रेंड रिवर्सल और गैप में कहाँ है। अपने स्वयं के प्रतिक्रियाशीलता तकनीकी व्यापारिक संकेतों को विकसित करने की आदत डालें और अनुशासन के साथ उनका व्यापार करें।
रूल नंबर 27, बुरे खबर पर ऊपर जाना या अच्छी खबर पर नीचे जाना सबसे मजबूत बाजार बताता है। अगर अप्रत्याशित बुरी खबर बाजार में तेज़ी को नीचे नहीं ले जा सकती है तो क्या हो सकता है? अगर अप्रत्याशित अच्छी खबर नहीं है तो डाउन ट्रेंडिंग मार्केट को क्या वापस भेज सकती है? जब बाजार में बुरी खबर आते हैं तो यह तेज़ी होती है और जब बाजार में अच्छी खबर आती है तो मंदी होती है। यह दर्शाता है कि बाजार सहभागी एक प्रवृत्ति के साथ रह रहे हैं, यहाँ तक कि उन समाचारों के साथ भी जो उनके पदों के खिलाफ जाते हैं। विवेकाधीन व्यापार प्रणालियाँ का उपयोग करते समय विचार करने के लिए यह एक फ़िल्टर है। यह देखने की आदत डाल लें कि बाजार उन खबरों पर कैसी प्रक्रिया करता है जो मौजूदा प्रवृत्तियों के विपरीत है। समाचार स्वयं एक संकेत नहीं है, लेकिन व्यापारी की व्यावहारिकता को सच करने के लिए इससे एक व्यापारिक संकेत के साथ जोड़ा जा सकता है। यदि एस पी वाई ने 200 दिनों में लंबी अवधि के अपट्रेंड के अंदर पूरी खबर पर 30 आर एस आई को बंद कर दिया है तो यह व्यापार सेटअप को मौजूद करेगा और निरंतर उछाल और अधिक विश्वास देगा। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर 28, घाटे का प्रबंधन करें और लाभ को अधिकतम करें। आपके सभी ट्रेड चार तरीकों में से एक में समाप्त होने चाहिए: एक छोटी सी जीत, एक बड़ी जीत, एक छोटी सी हार या ब्रेक इवन। आपको कभी भी बड़ा नुकसान नहीं उठाना चाहिए। यदि आप बड़े नुकसान से छुटकारा पा सकते हैं तो आपके पास आने वाले वर्षों के लिए लाभदायक होने के लिए एक बड़ा मौका है। व्यापारियों ने अपने अभी शुरुआत की है कि अवसर पता चलता है कि बड़े नुकसान एक ऐसी चीज़ है जो उनके समग्र दीर्घकालीन रिटर्न को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। यदि उनका कुछ बड़े नुकसानों को हटा दिया जाता है तो उनका रिटर्न नाटकीय रूप से बढ़ जाता है। अपने ट्रेडिंग रिटर्न में सुधार करने का सबसे तेज़ तरीका कुछ बड़े नुकसानों को तुरंत रोकना है जो आपको हफ्तों और कभी-कभी व्यापारिक लाभ जीतने के लिए महीनों को वापस देने के लिए मजबूर करते हैं।
प्रत्येक ट्रेड पर स्टॉप लॉस का उपयोग एक ऐसी चीज़ है जो आपको भारी नुकसान होने से रोक सकती है। स्टॉप लॉस बीमा की वह लागत है जिसका भुगतान आप बाजार में बड़े ट्रेंड में गलत पक्ष में फंसने से बचने के लिए करते हैं। एक छोटा सा नुकसान होने पर निराशा हो सकती है, फिर बाजार पलट जाता है और आपकी दिशा में चला जाता है। हालांकि यह सुनिश्चित करना भी बेहतर है कि आपको बड़े जोखिम की तुलना में एक छोटा नुकसान हुआ है। स्टॉप लॉस को एक मूल्य स्तर पर रखा जाना चाहिए जो आसानी से तब तक नहीं पहुंचेगा जब तक कि आपका व्यापार काम नहीं कर रहा हो। स्टॉप लॉस को सामान्य मूल्य कार्रवाई की सीमा से बाहर और शोर की पहुंच से बाहर रखा जाना चाहिए। जब आप एक विवेकाधीन व्यापार में प्रवेश करते हैं तो उस स्थान को ढूंढें जहां आप कहते हैं कि यदि कीमत इस स्तर तक पहुंच जाती है तो शायद मैं दिशा के बारे में गलत हूँ। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपकी दिशा में एक विजयी ट्रेड के रूप में आपको स्टॉप्स को ऊपर उठाकर आपको लाभ को अधिकतम करने में मदद करता है। मजबूत प्रवृत्तियों में पाँच दिन का एसएमए या दस दिन का एसएमए का एक उत्कृष्ट अंत हो सकता है यदि कीमत इन स्तरों के नीचे बंद हो जाती है। किसी ट्रेड में प्रवेश करने से पहले यह जानने की आदत डाल लें कि आपका स्टॉप लॉस कहाँ होगा। छोटे नुकसान लाभदायक व्यापार का अनुभव करने के प्रथम तरीकों में से एक है। रूल नंबर 29 तकनीकी प्रणाली में शामिल धन प्रबंधन तकनीकों के साथ दीर्घकालीन अस्वस्थता और समृद्धि की कुंजी का बहुत कुछ है। यह स्थिति का आकार है, न कि प्रविष्टियों और निकास की चमक, जो अंततः एक व्यापारी की दीर्घकालीन लाभप्रदता, एक समय में कुल जोखिम और एक खोने की लकीर के दौरान बर्बाद होने के जोखिम को निर्धारित करेगा। आपके मनी मैनेजमेंट सिस्टम के पैरामीटर कितने अच्छे हैं, इसका जवाब देने का सबसे तेज़ और आसान तरीका यह पता लगाना होगा कि आपके पास लगातार कितने ट्रेड हो सकते हैं और कितने बच सकते हैं। आपकी जीत का प्रतिशत चाहे जो भी हो, वास्तविकता अपेक्षा से अधिक दर्दनाक हो सकता है। पूंजी में 50% की गिरावट से उभार मुश्किल है क्योंकि उसे वापस सम पर लाने के लिए 100% रिटर्न की आवश्यकता होगी और संभावना यह है कि यदि आपका सिस्टम 50% की गिरावट की अनुमति देने के लिए पर्याप्त रूप से खराब है तो आप ठीक होने से पहले शून्य पर होंगे।
एक व्यापारी के रूप में आपकी सफलता काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और छोटे नुकसान के साथ कम जीत प्रतिशत या छोटी जीत और छोटे नुकसान के साथ उच्च जीत प्रतिशत होने की आपकी क्षमता पर आधारित होगी। एक धन प्रबंधन प्रणाली होने से जो लगातार आपकी पूंजी को बड़े नुकसान के जोखिम के लिए उजागर करती है, आपकी पिछली जीत की लकीरों की परवाह किए बिना किसी बिंदु पर आपको पकड़ लेगी। रूल नंबर थर्टी, जोखिम प्रबंधन में अनुशासित रहे और बाजार के व्यवहार को समझने में लचीले हो। जब ट्रेडिंग मूल्य कार्रवाई के लिए खुले दिमाग और जो हो रहा है उसमें समायोजित करने के लिए लचीलेपन की आवश्यकता होती है। जोखिम प्रबंधन बिना किसी विचलन के जो आपने करने की योजना बनाई है उसे करने का एक सख्त अनुशासन है। एक बार स्टॉप लॉस चुनने के बाद इस पद में सिस्टम किया जाना चाहिए। ट्रिगर होने पर अपना प्रारंभिक स्टॉप लॉस न लेने का निर्णय लेना आपको खाते के लिए घातक हो सकता है। यह विकास शेयरों में विशेष रूप से सच है, क्योंकि एक बार जब वे वितरण के अधीन हो जाते हैं तो उनकी गिरावट व्यापारियों के लिए निवेशकारी हो सकती है जो इस कदम के गलत पक्ष पर है। जब एक अच्छी तरह से बंद स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो इसका मतलब यह है कि एक ब्रेकडाउन चल रहा है और आप अपनी स्थिति के खिलाफ एक परवालिक चाल के गलत लक्ष्य पर है। 30 R S I two hundred day moving average के नीचे बंद स्टॉप लॉस एक बुल मार्केट अप ट्रेंड के अंदर एक कम संभावना वाली घटना है, लेकिन एक बार जब ये स्तर नीचे बंद हो जाता है तो इससे एक पर्यावाचक के संकेत सेट करना चाहिए क्योंकि यह प्रमुख स्तर है। एक बार आपका स्टॉप लॉस शुरू हो जाने पर बहस न करने, समझौता या उम्मीद न करने की आदत विकसित करें। व्यापार से बाहर निकलें क्योंकि आपकी दीर्घकालीन लाभप्रदता इस पर निर्भर होती है। एक बार जब आप एक गुण गुंतवणूक स्टॉप लॉस सेट कर लेते हैं जिसके पहुंचने की संभावना कम होती है तो आपको इससे अवश्य लेना चाहिए। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर थर्टी वन, पोजीशन साइजिंग को ट्रेड सेटअप की गुणवत्ता से जोड़ा जा सकता है। सेटअप के बावजूद आपकी प्रविष्टि की गुणवत्ता और जोखिम या इनाम मापदंडों के आधार पर अलग-अलग स्थित आकार पैरामीटर होना महत्वपूर्ण है। यह आपके सर्वोत्तम सेटअप पर आपके अधिकतम स्थित आकार को जोखिम में डालने के लिए एक बेहतर रणनीति है और आपके कम संभावना वाले ट्रेडों पर आपकी सबसे छोटी स्थिति का आकार है। सबसे लंबे अवधि के व्यापारियों के पास कुछ शीर्ष पायदान व्यापार व्यवस्थाएँ होनी चाहिए जिनमें सफलता की उच्च संभावना हो। वे ट्रेड हैं जिन्हें उन्हें अपने अधिकतम आकार के साथ दर्ज करना चाहिए क्योंकि वे बहुत दुर्लभ हैं। व्यापारी के पास एक सामान्य व्यापार आकार भी हो सकता है जो आमतौर पर अन्य उच्च संभावना वाले सेटअपों पर दिन प्रतिदिन उपयोग किया जाता है। फिर उन प्रविष्टियों के लिए सबसे छोटी स्थिति आकार पर आगे बढ़ें जो आपके मापदंडों पर पूरा करता है, लेकिन एक ट्रेडिंग रेंज या अस्थिरता की अवधि से पहले संकेत हो सकता है और यह पहली बार काम नहीं कर सकता। मैं उन व्यापारियों को जानता हूँ जिन्हें प्लेट के ऊपर की मिट्टी पोच पर सबसे कठिन स्विंग करने की आदत हो गई है और उन्हें ऐसा करने के अपने रिटर्न में काफ़ी वृद्धि की है। आपने सबसे अच्छे ट्रेडों को अपना सबसे बड़ा ट्रेड बनाने की आदत डालें और आपके हारने वाले ट्रेडों को सबसे छोटा। इस रणनीति में महारत हासिल करने से आपके प्रदर्शन में नाटकीय रूप से सुधार होगा। रूल नंबर थर्टी टू, किसी भी एक व्यापार पर अपनी कुल व्यापारिक पूंजी का वन परसेंट से अधिक कभी ना खोएँ। एक प्रतिशत नियम कुछ ऐसा है जिसे समझने के लिए नए व्यापारी संघर्ष करते हैं, लेकिन यह सक्रिय व्यापारी की सबसे महत्वपूर्ण गतिशीलता में से एक है। एक प्रतिशत नियम का मतलब केवल आपकी ट्रेडिंग पूंजी के एक प्रतिशत के साथ व्यापार करना नहीं, और इसका मतलब यह नहीं कि आप जिस स्टॉक का व्यापार कर रहे हैं उसका केवल एक प्रतिशत जोखिम डालें। यदि आप हंड्रेड थाउजेंड डॉलर खाते का व्यापार कर रहे हैं तो कोई भी खोने वाला व्यापार कभी भी एक हज़ार डॉलर से अधिक नहीं होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि यदि आप हंड्रेड थाउजेंड डॉलर के खाते से एप्पल के 500 शेयरों का व्यापार करते हैं तो आप इस व्यापार में केवल दो डॉलर का जोखिम ही उठा सकते हैं, क्योंकि यदि एप्पल दो डॉलर से गिरता है और आपके पास 500 शेयर है तो आप एक हज़ार डॉलर खो देंगे। यह एक उदाहरण है, लेकिन यह सिद्धांत को दर्शाता है। एक प्रतिशत नियम का अर्थ यह है कि आप किसी भी एक विशेष स्टॉक या इंडेक्स के व्यापार के लिए सही तकनीकी स्टॉप लॉस स्तर के आधार पर उचित स्थिति आकार के उपयोग के माध्यम से किसी भी एक व्यापार खोने पर अपने कुल ट्रेडिंग खाते का एक प्रतिशत से अधिक नहीं खो सकते। यदि आप एक प्रतिशत नियम को अपनी व्यापारिक आदतों में से एक बनाते हैं तो प्रत्येक व्यापार गणित रूप से अलग सौ ट्रेडों में से एक होगा। पूंजी में बड़ी गिरावट होना मुश्किल है। अगर पाँच व्यापारियों को लेकर परिणामस्वरूप व्यापारिक पूंजी में से पाँच प्रतिशत की गिरावट आती है। बड़े खातों के लिए प्रति ट्रेड एक प्रतिशत बहुत अधिक जोखिम हो सकता है। यदि आपको लगता है कि नियम बहुत सख्त है तो सिद्धांत के बजाय आपके खाते का आकार समस्या हो सकता है। कई बेहतरीन व्यापारी इस नियम में विश्वास करते हैं और इसका अभ्यास करते हैं और यह उनके व्यापारिक करियर को लंबी और लाभदायक बनाता है। इस नियम के साथ आपको भी गिरावट या अकाउंट ब्लो से डरने की ज़रूरत नहीं है। यह आपके व्यापारी से भावनात्मक रोलर कोस्टर को हटा देगा और इससे एक व्यवसाय में बदल देगा। अमीर व्यापारी अमीर बनने के लिए एक प्रतिशत नियम का उपयोग करते हैं क्योंकि उन्हें अपना खाता कभी नहीं उड़ाया और बाजार की अप्रिय परिस्थितियों में भी वे एक और दिन व्यापार करने के लिए बच गए। रूल नंबर थर्टी थ्री, पहले सही स्टॉप लॉस स्तर खोजें जो आपको दिखाएगा कि आप किसी व्यापार के बारे में गलत हैं। फिर उस मूल्य स्तर के आधार पर अपनी स्थिति का आकार निर्धारित करें। यदि आप एप्पल के 500 शेयर 120 डॉलर पर खरीदते हैं और प्रमुख समर्थन स्तर 118 डॉलर पर 200 दिन चलती औसत के पास, तो एक प्रतिशत नियम समझ में आता है। हालांकि इस नियम का इस्तेमाल केवल स्टॉप लॉस रखने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। आपको पहले समर्थन या प्रतिरोध का मूल्य स्तर मिलना चाहिए जो आपके व्यापार में काम करेगा और फिर एक प्रतिशत नियम के आधार पर स्थिति का आकार होना चाहिए। यदि आप स्टॉप लॉस मौजूद एप्पल मूल्य के तहत पाँच डॉलर होना चाहिए, पिछले उदाहरण के बजाय 200 दिन की चलती औसत के करीब, तो आप केवल एप्पल के 200 शेयरों को 120 डॉलर पर व्यापार कर सकते हैं। आप एक प्रतिशत नियम के साथ अपने बर्बाद होने के गणित जोखिम को यथासंभव शून्य के करीब लाएंगे।
आप नहीं चाहते कि आपका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा कड़क हो। स्पष्ट स्थानों पर स्टॉप लॉस को बाहर निकलने की प्रवृत्ति होती है। बेहतर यही होगा कि अपनी ब्रोकर के साथ ठीक 200वें दिन हार्ड स्टॉप लॉस सेट न करें। मैं व्यक्तिगत रूप से दिन के अंत में रुकने और छोटे आकार की स्थिति का उपयोग करता हूं ताकि अधिकांश इंट्राडे शेयरों से बचा जा सके और समय से पहले बंद होने से बचा जा सके। आपको स्टॉप लॉस को मूविंग एवरेज से थोड़ा आगे सेट करना चाहिए, जैसे एक प्रतिशत नीचे। यदि दिन के अंत के रूप में स्टॉप लॉस को अपने पक्ष में उलटने से पहले ट्रिगर होने से बचने के लिए सेट करना जाना चाहिए। समय से पहले बंद होने से बचने के लिए सबसे स्टॉप समर्थन या प्रतिरोध स्तरों पर थोड़ा अधिक स्टॉप लॉस सेट करने की आदत डाल लें और केवल तभी जब आप निश्चित रूप से गलत हो। यहाँ तक कि दिन के अंत के साथ भी अगर मैं किसी भी समय इंट्राडे में कुल व्यापारिक पूंजी में से एक प्रतिशत से अधिक नीचे हूँ तो मैं कदम उठाता हूँ और अपना नुकसान उठाता हूँ। वर्तमान अर्थव्यवस्था के आधार पर मेरी स्थिति के आकार और स्टॉप लॉस स्तरों के साथ यह दुर्लभ है। trading habits दुनिया के सबसे शक्तिशाली stock market नियमों में से उनतालीस। रूल नंबर थर्टी फोर, अपने सबसे बुरे दिन में अपनी कुल व्यापारिक पूंजी का तीन प्रतिशत से अधिक कभी ना खोएं। मैं अनुशंसा करता हूं कि आपके पास किसी भी समय तीन से अधिक ट्रेड नहीं खुले हैं। प्रत्येक पर एक प्रतिशत से अधिक का जोखिम नहीं है। आप अपेक्षाकृत सुरक्षित हैं। यदि आप सबसे बुरे दिन में जब आपके सभी ट्रेड आपके खिलाफ जाते हैं तो आप केवल तीन प्रतिशत नीचे हैं। उस समय आपके पास अभी भी बाजार के ट्रेंड को पकड़ने का अवसर है। तीन प्रतिशत आपका अधिकतम जोखिम होना चाहिए, जबकि आपके सारे सिग्नल अप हो। अस्थिरता या दिशाहीन बाजारों के दौरान आपके पास ज़ीरो परसेंट जोखिम भी हो सकता है। यह आपको लचीलापन देता है कि आप कितना जोखिम चाहते हैं और जब आपके पास चाहते हैं। यह उन गिरावटों को भी सीमित करता है जो कई निवेशक भालू बाजारों में देखते हैं, क्योंकि एक व्यापारी के पास निवेशक का पोर्टफोलियो नहीं होता है, उनके पास एक समय में कुछ ट्रेड होते हैं। किसी भी समय जोखिम में अपनी कुल पूंजी को अधिकतम तीन प्रतिशत तक सीमित करने की आदत डाल लें और जब सब कुछ आपके खिलाफ हो जाता है तो आप बड़ी एक दिन की आपदाओं से बचेंगे।
रूल नंबर थर्टी फाइव, जब मैं खराब व्यापार करता हूँ तो मैं अपनी स्थिति का आकार कम करता रहता हूँ। इस तरह जब मेरी ट्रेडिंग सबसे खराब होगी तो मैं अपने सबसे छोटे पोजीशन आकार का व्यापार करूँगा। आप जितना खराब व्यापार कर रहे हैं, आपके व्यापार उतना ही छोटा होना चाहिए। इसके अतिरिक्त जीतने वाली स्ट्रीक के दौरान आप अपने अधिकतम स्थिति आकार में होने चाहिए। व्यापारियों के पास आमतौर पर धैर्य होता है क्योंकि बाजार के माहौल में अपनी प्रवृत्ति को अस्थिर से अस्थिर नहीं, एक अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड तक या एक प्रवृत्ति से सीमा तक बदल दिया है। वर्तमान में आप जिस प्रकार के बाजार में व्यापार कर रहे हैं उससे समझने में आपको सहायता करने के लिए हारने वाली लकीरें या जीतने वाली लकीर का विश्लेषण करें। आप अपने वर्तमान अवसर को अधिकतम करने या अधिक नुकसान के लिए अपनी क्षमता को कम करने के लिए अपनी स्थिति का आकार और कुल जोखिम समायोजित करें। हारते समय कम आक्रामक और जीतते समय अधिक आक्रामक होने की आदत डाल लें। बाजार आपको बताता है कि आप कब सही है या गलत है। रूल नंबर थर्टी सिक्स, हारने वाले औसत हारे हुए हैं। एक ट्रेडर के लिए यह एक घातक आदत है कि वह पहले से ही गलत साबित होने पर हारने वाले ट्रेडों पर औसत कर देता है। एक रैली के साथ इस व्यवहार के लिए पुरस्कृत होने से बस बुरी आदत मौजूद होगी और एक समय आएगा जब आप यह कभी ठीक नहीं होगा और खाता नष्ट हो जाएगा। खोने वाला व्यापार में जोड़ना एक प्रवृत्ति से लड़ रहा है जब आप गलत है तो स्वीकार नहीं कर रहे हैं और पूंजी को बांधने है जिसका उपयोग अच्छे व्यापार पर पैसे बनाने के लिए किया जा सकता है। खोने वाले व्यापार में कभी भी शामिल न हो, अनुभव से सीखें और अगले व्यापार पर आगे बढ़ने की आदत डाल लें। रूल नंबर थर्टी सेवन, किसी भी सांख्यिकीय रूप से महत्वपूर्ण अप्राप्त लाभ को सांख्यिकीय रूप से महत्वपूर्ण वास्तविक हानि में बदलने की अनुमति न दें। एक बार जब आपके पास एक बड़ा जीतने वाला व्यापार होता है तो लाभ लेने के लिए पिछले स्टॉप लॉस या मूल्य लक्ष्य के उपयोग के साथ एक लाभदायक व्यापार रहने की आवश्यकता होती है। लाभ के साथ बाहर निकलने का एकमात्र तरीका एक निकष रणनीति है जो आप उस पैसे को लॉक करने से सक्षम बनाता है जबकि यह अभी तक टेबल पर है। लाभ में लॉक करने के लिए अवसर की एक खिड़की है और आपको इसके लिए पैरामीटर स्थापित करना होगा क्योंकि जीतने वाले ट्रेडों में शेल्फ जीवन होता है और वे आमतौर पर वहीं लौटते हैं जहां उनकी शुरुआत की थी।
यदि आप एस पी वाई को लंबे समय तक 70 आर एस I के करीब लाते हैं तो यह एक अच्छा समय है कि आप एक अपट्रेंड से लाभ में लॉक कर दें। उदाहरण के लिए, यदि आप लंबे समय के लिए एक मजबूत विकसित स्टॉक है जो सीधे 10 दिनों के लिए ऊपर जा रहा है तो यह एक नया उच्च बनाने में विफल रहता है और 10 दिनों से पहले 5 दिन ई एम ए से नीचे बंद होने जा रहा है। यह लॉकिंग पर विचार करने का समय है। अपने मुनाफे में कई व्यापारी प्रविष्टियों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन पैसा केवल बाहर निकलने पर ही बनता है। एक जीतने वाले व्यापार के साथ मुनाफे में लॉक करने की योजना बनाने की आदत डाल लें और कभी भी एक बड़े जीतने वाले व्यापार को उलटने और खोने वाले व्यापार में बदलने की अनुमति न दें। रूल नंबर 38, अस्थिरता की प्रवृत्ति को समझें और अस्थिरता प्राइस के कारण बढ़े हुए जोखिम के लिए अपनी स्थिति के आकार को समायोजित करें। पिछले 10 दिनों में अपने स्टॉक या इंडेक्स की ट्रेडिंग रेंज और उसके अनुसार स्थिति के आकार को जानें। आपको विनाशकारी नुकसान के बिना ट्रेडिंग रेंज में 50% की वृद्धि को संभालने में सक्षम होना चाहिए। सबसे खराब स्थिति के लिए स्थिति को आकार देने की आदत डाल लें, न कि सर्वोत्तम स्थिति या यथास्थिति के लिए। हमेशा जोखिम का प्रबंधन करें और अस्थिरता बाजारों का सामना करने पर जल्दी से समायोजित करने के लिए तैयार रहें। रूल नंबर 39, अपने स्टॉप लॉस को शोर की सीमा से बाहर रखें ताकि आप गलत होने पर ही रुके। अपने स्टॉप लॉस के लिए मूल्य स्तर का पता लगाएँ जिसकी कभी भी हिट होने की उच्च संभावना नहीं है। इसके लिए आपके पास अपने व्यापार से लाभप्रद रूप से बाहर निकलने का समय है। एक बार जब आप जानते हैं कि वह स्तर कहाँ है तो आप अपने व्यापार में प्रवेश कर सकते हैं। जब वह स्तर निकट हो तो स्थिति का आकार सही ढंग से हो। इसके लिए सबसे खराब स्थिति एक छोटा नुकसान है। कई व्यापारी प्रविष्टियों लेने के लिए उच्चतम संभावना वाले सेटअप की तलाश करना चुनते हैं, लेकिन यदि आप स्टॉप लॉस कम संभावना से बाहर निकलने वाले हैं तो आपके पास संभावित रूप से बढ़िया व्यापार है, क्योंकि आप स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा और आप अपने विजेता को चलने दे सकते हैं।
कम संभावना वाले स्टॉप लॉस को खोजने की आदत डाल लें जितना कि उच्च संभावना वाले सेटअप। एथलेटिक्स, व्यवसाय और मनोरंजन की तरह शीर्ष व्यापारियों ने अपनी व्यापारिक योजनाओं को विकसित करने और सफलतापूर्वक लागू करने में हजारों घंटे बिताए हैं। नियमों के रूप में क्या शुरू होता है जब तक कि वे गहरे और अधिक सार्थक नहीं हो जाते, वे आदत बन जाती है। सफलता के इस स्तर तक पहुंचने के लिए अनुशासन और जिद की आवश्यकता होती है, लेकिन यह किया जा सकता है और मैं वादा करता हूं कि यदि आप अपने आप को दैनिक व्यापारिक अनुष्ठान के एक नियम के लिए प्रतिबद्ध करते हैं और उनका ईमानदारी से अभ्यास करते हैं तो आप भी एक बेहतर व्यापारी होंगे। इस पुस्तक का उद्देश्य आपको मेरे व्यापारिक आदतों को अपनाने के लिए नहीं है, बल्कि आपको एक योजना का पालन करने के महत्व को दिखाने के लिए है जो आप भी सफल को सशक्त बनाएगा। मुझे आशा है कि अब आप अपनी खुद की आदतें बनाने के बारे में आवश्यकता महसूस करेंगे और यह कि वे आपके व्यापारिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में आपकी सहायता करेंगे।